Hello students, welcome to the Pinnacle online platform. My name is Rohit Marwaha, your English educator. जैसे आप जानते हैं कि हम ssc English की सेवन सिक्स हंड्रेड प्लस बुक करने जा रहे हैं और अब उसमें narration के क्वेश्चन है बच्चों। तो narration का मैं एक बार थोड़ा सा, जब तक आपको बेसिक नहीं बताऊंगा आप सोल्व नहीं कर पाएंगे क्वेश्चन, ठीक है। क्या होती है narration? जैसे एक्टिव से पैसिव बदलते हैं हम, ऐसे ही narration में बच्चों direct से indirect चेंज करते हैं, ठीक है। हल्का सा मैं आपको बेसिक बताने जा रहा हूँ, फिर हम सीधा क्वेश्चन करेंगे direct से indirect. देखो direct क्या होता है बेटा, किसी ने कुछ आपको बोला, जैसे ऐसे बोला I am teaching you, मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूं, ऐसे बोला किसी ने बेटा, ये एक direct speech है मान लो। और अब ये indirect में चेंज करके आनी होती है, ऐसे इन्वर्टेड कोमा में दी होती है ये, ठीक है बच्चों। I am teaching you लिख दिया, इसे indirect में चेंज करना है। तो आप narration का मतलब सुनो पहले क्या होता है। narration का मतलब होता है स्टोरी को नरेट करना बच्चों, स्टोरी को क्या करना, नरेट। जैसे मूवीज वगैरह में अक्सर देखा होगा डायरेक्टर हीरोइन को कहता है जा पानी में कूद जा, फिर हीरो बचाने जाता है, तो वो स्टोरी को नरेट कर रहा है, ठीक है। ऐसी narration होती है स्टोरी सुनाना। direct मतलब मैंने कुछ बोला तुम्हें, मैं पढ़ा रहा हूँ, अब अपने शब्दों में सुनाओ घर जाके, तो वही आपकी indirect में बदल जाएगी। मतलब indirect सुनाओ, मेरे थ्रू मत सुनाओ, अपने थ्रू सुनाओ, तो ये कहते हैं indirect, ठीक है। direct वही शब्द ना बोला ना घर पे कि I am teaching you. मैंने अगर बोला मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूं, तो आप घर जाके पता है क्या बोलोगे, मैं बताता हूँ। narration में जैसे एक्टिव पैसिव में कुछ चेंज नहीं होता ना, टेंस ना कुछ, इसमें सब चेंज हो जाता है। सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट भी चेंज हो जाएगा, टेंस भी चेंज हो जाएंगे, कुछ एडजेक्टिव एडवर्ब्स लिखे आए वो भी चेंज हो जाएंगे, सब चेंज हो जाएगा जब आप अपने वर्डिंग्स में सुनाओगे। कैसे बच्चों, जैसे मैंने बोला मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूं, तो आप घर जाके बोलोगे सर पढ़ा रहे थे हम मुझे। देखो आई क्या बन जाएगा, जैसे आई मेरे लिए मैं आई हूं, पर तुम जब घर सुनाओगे मेरे को आई थोड़ा बोलोगे, सर बोलोगे, ही बोलोगे, ही बोलोगे। तुम्हारे लिए, मेरे लिए मैं आई हूं, तुम्हारे लिए ही हूं। और जो टेंस है एम टीचिंग, मैंने कहा मैं पढ़ा रहा हूं, तो ये मैं इस टाइम पढ़ा रहा हूं, पर तुम घर जाओगे तो बात पुरानी हो चुकी होगी। जब अपनी वर्डिंग्स में सुनाते हैं हम, थोड़ी देर बाद सुनाते हैं तो वो पुरानी हो जाती है, तो कहोगे वो पढ़ा रहे थे, he was teaching. अब सुनो ये यू का क्या होगा, यू भी चेंज होएगा। देखो मेरे लिए तुम बेटा यू हो, यू हो ना, मैं तुम्हें यू बोलूंगा, पर तुम अपने लिए क्या हो, मैं अपने आप को मैं ही बोलते होगे, तो कहोगे सर वो हमें मुझे पढ़ा रहा था, ठीक है, ऐसे बोलोगे मी। आगे बात समझ, ऐसे कोई एग्जांपल ले लो, I will kill you, जैसे मैंने बोल दिया I will kill you, मैं तुम्हें मार दूंगा। अब वो अपने घर पे सुनाएगा ये बंदा क्या बोलेगा, देखो मेरे लिए मैं आई हूं पर उसके लिए ही हूं, तो वो मुझे ही बोलेगा।
बात पुरानी हो जाएगी तो टेंस भी पुराना हो जाएगा, वुड हो जाएगा, तो हर मॉडल के बाद वी वन ही आती है तो किल रहेगा। अब यू, मैंने बोला मैं तेरे को मार दूंगा, मेरे लिए तो वो तू है, पर वो अपने आप के लिए क्या है बेटा, वो अपने आप को तो मैं ही बोलेगा, ठीक है, आई बोलेगा, जो भी है मैं, कि वो मेरे को मार देगा तो अपने आप को मी बोलेगा। अगर तुम ऐसे का ऐसे ही बोलाओगे आई विल किल यू, तो कितनी गलत बात है। मैंने तुम्हें कहा पढ़ लिया करो यू, तो तुम घर जाके क्या कहोगे, सर मुझे कह रहे थे कि मैं पढ़ लिया करूँ, यू किस में चेंज हो गया, आई, ठीक है। तो बंदा जब बोलता है अपने आप को कुछ, तो अपने शब्दों में जब सुनाया जाता है तो वो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बदल जाते हैं, टेंस पुराना हो जाता है, पास्ट में चला जाता है, दिस का डेट हो जाता है, ये बहुत कुछ चेंज होता है। देखो दिस का डेट कैसे होता है, जैसे मैंने बोला बच्चा ये चेयर है, क्या बोला, ये चेयर है। अब घर जाके सुनाओ इसको अपने वर्डिंग्स में, आप बोलोगे वो चेयर थी, क्योंकि आप घर हो और घर हो तो ये वाली चेयर दूर हो चुकी है आपसे, और दूर दूर के लिए बच्चों डेट लगता है, क्या लगता है, डेट। और भी मैं कुछ आपको बताना चाहूंगा टुमारो के बारे में, ये नेक्स्ट डे में चेंज कराओगे, बताता हूँ क्यों। जैसे मान लो आज फिफ्टीन अगस्त है, मान लो ऐसे फिफ्टीन अगस्त, मैंने किसी बच्चे को कहा कल मैं तेरे घर आऊंगा, आई विल कम टुमारो, तो मुझे कब आना है बच्चों, सिक्सटीन अगस्त को। अब वो बच्चा मान लो घर आज ना जाए, दस दिन बाद जाए, मान लो ट्वेंटी सिक्स अगस्त को जाए, तो क्या वो टुमारो को टुमारो बोल सकता है? बोलो, क्या यूं बोल सकता है कल सर घर आएंगे? इसका मतलब तो मेरे को ट्वेंटी सेवन को आना है, पर मैं तो सिक्सटीन को आ भी चुका। या आप यूं छोड़ो, फिफ्टीन छोड़ो, वो सिक्सटीन को ही घर चला जाए, क्या वो यूं बोल सकता है कल आएंगे, मुझे तो सिक्सटीन को आना है, सेवनटीन को थोड़ा आना है। तो उसको बोलना पड़ेगा सर से जिस दिन बात हुई थी उससे अगले दिन आने को बोल रहे थे, तो द नेक्स्ट डे, टुमारो नहीं लगा सकते, क्योंकि आप क्या पता दो तीन दिन बाद घर जाओ और दो तीन दिन बाद भी टुमारो थोड़ा बोलोगे। ऐसे ही मैं आपको बताना चाह रहा हूँ बेटा, मैंने बोल दिया टुडे, क्या बोल दिया टुडे, मतलब आज मैं तुम्हारे घर आऊंगा। कब? आज बोल दिया ऐसे। तो आप घर ही नहीं गए मान लो दो दिन तक, तो दो दिन बाद भी यूं बोल दोगे आ जाएंगे, अरे मैं तो आ भी चुका, तो टुडे को बोलोगे जिस दिन बात हो रही थी उस दिन आने को बोल रहे थे, डेट डे। तो कुछ वर्ड्स चेंज होते हैं, टेंस चेंज होते हैं, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट चेंज होते हैं। अगर आपको ये चेंज करना आ गया तो आप नरेशन कर लोगे। तो हम मैं अब यही कॉन्सेप्ट बताने जा रहा हूँ आपको, ये लीजिए। First, how to change tense, tense कैसे चेंज करने हैं, ठीक है बेटा, टेंस कैसे चेंज करने हैं। देखो आपको अगर प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस दिया जाता है तो चुपचाप आपको वी टू में चेंज कर देना है, ये टेंस के कॉन्सेप्ट हैं, ठीक है। फिर धीरे धीरे सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट के बताऊंगा, फिर कुछ एडजेक्टिव एडवर्ब, ये टुमारो नेक्स्ट डे एडवर्ब थे इनके बताऊंगा, ठीक है। वी वन को चेंज कराना वी टू में, बट मैं ऑलरेडी वी टू दे दूं तो बेटा वी टू को चेंज कराना हेड वी थ्री, इसमें हेड वी थ्री में, कि आपको पता है ये पास्ट का पास्ट। मैंने अगर बोला मैं खेलता हूं तो आप बोलोगे खेलते थे, पर मैं ऑलरेडी यूं बोल दूं मैं खेलता था तो और ज्यादा पास्ट कराओगे हैड वी थ्री।
मैंने कहा बेटा मैं पढ़ा रहा हूं, तो आप बोलोगे सर पढ़ा रहे थे, पास्ट कराओगे, बट मैं ऑलरेडी पास्ट कॉन्टिन्यूस दे दूं बच्चे तो पास्ट कॉन्टिन्यूस तो और ज्यादा पास्ट कराओगे, had been past perfect continuous. ऐसे बेटा मैं प्रेजेंट परफेक्ट दे दूं तो आपको हैज है वी थ्री, क्या दे दूं, प्रेजेंट परफेक्ट, तो आप और ज़्यादा पास्ट कराओगे, पास्ट परफेक्ट में बदल आओगे। तो वी टू भी पास्ट परफेक्ट में चेंज होती है, प्रेजेंट परफेक्ट भी पास्ट परफेक्ट में चेंज होता है, ठीक है। मॉडल का भी ले सकते हैं आप, will we one दे दूँ तो would V one, can V one दे दूँ तो could V one, shall V one दे दूँ तो शुड वी वन. ये थोड़ा सा बेसिक टेंस का। अब आप कर लो कुछ वर्ड्स का बेसिक बेटा, वर्ड्स, वर्ड्स का बेसिक ये रहा। दिस चेंज करना ना डैट में, दीस चेंज कराना दोज में। मैं अगर बोलूँ ना ये चेयर्स है तो आप घर जाओगे तो पुरानी हो जाएंगी वो चेयर। मैंने बोला मैं अब पढ़ा रहा हूँ, पर घर जाओगे तो पुराना हो जाएगा। मतलब घर जाने का मतलब है बेटा कि आप पुराना करके कहीं भी सुना रहे हो ये घटना, कहीं घर जाके या किसी और की मार्केट में जाके, तो वो बात पुरानी हो रही है, तो देन बोलोगे, ठीक है। मैं अगर बोलता हूँ मैं टुमारो को आऊंगा तो आप जाके टुमारो नहीं बता सकते, क्या पता आप दो दिन बाद घर जाओ तो बोलोगे जिस दिन बात हुई थी उससे अगले दिन आने को बोल रहे थे। द नेक्स्ट डे बोल सकते हो या द फॉलोइंग डे भी बोल सकते हो, ठीक है बेटा, द फॉलोइंग डे। येस्टरडे बोल दूं अगर मैं तो आपको बोल के आना है बेटा द प्रीवियस डे या लास्ट डे, ठीक है। ये कुछ वर्ड्स है। मैंने बोल दिया यहाँ आओ तो तुम दूर जाओगे तो यहाँ तुम्हारा वहां बच जाएगा, वहां बुला रहे थे, देर कराओगे, ठीक है ना बेटा। हेंस इस प्रकार तुम बोलाओगे, उस प्रकार देंस। तो इस तरह से बेटा ये वर्ड्स आपको चेंज करके आने होते हैं। ये चेंज करने का है, कुछ एडजेक्टिव्स हैं, कुछ एडवर्ब हैं, ये चेंज करने का कॉन्सेप्ट है। टुडे डैट डे में चेंज कराना, पुराना कर देना, मतलब उस दिन, क्या पता आप आज घर ही ना जाओ। मैंने कहा मैं रात को मिलूंगा तुमसे, तो आप रात को गए नहीं, दस दिन बाद गए तो थोड़ा बोलोगे रात को, आप बोलोगे उस रात को, डैट नाइट। तो अपनी वर्डिंग्स में सुनाना ही इनडायरेक्ट है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट करते हैं। तो ये थे कुछ वर्ड्स चेंज करने का कॉन्सेप्ट। अब मैंने कहा था ना तुम आई को यू बोल देगा, भी मेरे लिए मैं आई हूं, तुम्हारे लिए तो ही हूं, मेरे लिए तुम तुम हो, पर अपने लिए तो तुम आई हो। तो ये कैसे चेंज करें सर, ये पता कैसे लगेगा, इसमें दिक्कत रहेगी। देखो कैसे, जैसे मैंने बोला तू पढ़ लिया कर, तो आपने अपने आप को क्या बोला घर जाके, मुझे कहा है सर ने मैं पढ़ लूं। फिर मैंने एक और लड़के को बोल दिया तू भी पढ़ लिया कर। अब ये ना सुनाए घर जाके, ये सुनाएगा तो ये भी आई बोलेगा, पर तुम सुना दो हम दोनों की बातें, कोई और तीसरा लड़का सुना दे हम दोनों, तुम पढ़ लिया करो, तीसरे लड़के ने सुना, उसने सुना दिया, तो बोलेगा सर ने उसको भी कहा है पढ़ ले, इसका मतलब यू ही में भी चेंज हो सकता है। तो डिपेंड करता है किसने किसको कहा है और कौन घर पे जाके सुना रहा है। तो इसका शॉर्टकट बना लेते हैं बेटा, ये लो इतना भी नोट कर लो, बताऊंगा ये अप्लाई कैसे करना है।
फर्स्ट पर्सन आप चेंज कराना सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, सेकंड पर्सन आप चेंज कराना ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, और थर्ड पर्सन को नो चेंज करके आना। क्यों न करनी? देखो बेटा, अगर मैंने बोला सीमा अच्छी लड़की है तो घर जाओगे तो आप ये थोड़ा बोलोगे रीटा अच्छी लड़की है, सीमा ही बोलोगे, ठीक है। तो ही अच्छा है, ही ही बोलोगे, शी अच्छी है, शी ही बोलोगे। ये होते हैं थर्ड पर्सन। सेकंड पर्सन में आते हैं बेटा यू, और फर्स्ट पर्सन में आते हैं जो बोलते हैं, स्पीकर को बोला जाता है फर्स्ट पर्सन। वो क्या बोलेगा अपने लिए, मैं ऐसा हूं, हम, आई और we first person, you second. ये चेंज किसके अकॉर्डिंग? सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। अपने आप पता लग जाएगा किसके अकॉर्डिंग चेंज करके आना है। बेशक से आई हो, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज कराना, आपको पता लग जाएगा कि तुम अप, उसको क्या बोलोगे घर जाके। तो ये एक शॉर्टकट है, इसे बस नोट कर लो सर, वन टू थ्री ये कहाँ से आया मुझे ये भी पता है, direct कहाँ से आया। ठीक है बच्चों, तो जैसे ही आप ये तीनों कॉन्सेप्ट नोट करते हो हम सीधा क्वेश्चन करने लग जाएंगे। करें, ये लो, जैसे फर्स्ट टाइप करते हैं पहले, ये देखो, he said to me I am playing now. मैं एक एक एग्जांपल दूंगा, फिर हम सीधा बेटा बुक करेंगे, ठीक है। I am playing now. अब देखो बेटा, ही सेड टू मी है। अब आपको पहले तो ये सीखना ही है बीच में टू क्यों लगा। इतने दिन से मैं आपको ग्रामर करवा रहा हूं क्योंकि सैड एक इनट्रांजिटिव वर्ब है बेटा, इसलिए ये बीच में टू लगवा रही है, ठीक है। क्या है? इनट्रांजिटिव, ये मी नहीं ले सकती। पर एक चीज और याद रखो, कोई वर्ब अगर इनट्रांजिटिव है लिविंग ऑब्जेक्ट के केस में, लिविंग ऑब्जेक्ट के केस में, तो जरूरी नहीं है वो इनट्रांजिटिव हो नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट के केस में। इसे लिविंग तो नहीं ले पाती क्योंकि इसके बाद हुम की साउंड नहीं आती, पर वट की साउंड आती है बेटा। ही सैड व्हाट समथिंग। तो सैड के बारे में याद रखना, ये नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट के केस में तो ट्रांजिटिव है, देखो ऑब्जेक्ट आ गया, प्रोनाउन आ गया, लिविंग नहीं ले पाती। अब जैसे एक वर्ब और है मेरे पास, ही नोज, ये दोनों के केस में ट्रांजिटिव है, लिविंग दे दो तब भी खुश है ये, ही नोज मी, सही है ना सेंटेंस। ही नोज एवरीथिंग, ये लो नॉन लिविंग भी आ गया, ये दोनों के केस में ट्रांजिटिव है। सैड कैसी है, लिविंग वाला तो नहीं लिया जाता, इनों बीच में प्रीपोजिशन आ जाती है, पर नॉन लिविंग लिया जाता है, ये इसलिए ट्रांजिटिव है, ठीक है। टोल्ड के बारे में क्या जानते हो? टोल्ड, टोल्ड कैसी है? टोल्ड डाई ट्रांजिटिव है, मी भी लेगी और समथिंग भी ले सकती है। डाई ट्रांजिटिव अब उनको कहते हैं बेटा जो लिविंग नॉन लिविंग दोनों ऑब्जेक्ट ले लेती है, उन्हें कहते हैं हम डाई ट्रांजिटिव। पर एक शर्त है, पहले लिविंग आता है फिर नॉन लिविंग आता है, बस ये शर्त है। डाई ट्रांजिटिव वर्ब के बारे में सीख लो। डाई ट्रांजिटिव उन वर्ब्स को कहते हैं, ये तो ट्रांजिटिव ही है क्योंकि एक ही ऑब्जेक्ट है, नेक्स्ट लाइन में है ना नॉन लिविंग। मैंने कहा था लिविंग भी ले ले नॉन लिविंग, इसका मतलब ये नहीं है साथ साथ, नेक्स्ट लाइन में। He gave me a pen, ये ऐसी वर्ब है डाई ट्रांजिटिव, तो दोनों ऑब्जेक्ट साथ में ले ले पहले, बट शर्त क्या है, पहले लिविंग फिर नॉन लिविंग, तब साथ चिपक पाएंगे। अगर आपने बेटा पेन पहले लिख दिया ना नॉन लिविंग, तो मी देखो टू के पीछे लिखना पड़ता है, he gave a pen to me, ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। डाई ट्रांजिटिव की एक शर्त है, पहले लिविंग फिर नॉन लिविंग। चलिए, तो ये कॉन्सेप्ट था।
हाँ जी, ये क्वेश्चन करना है अब आपको, ही सेड टू मी। तो बेटा ही, ये जो इन्वर्टेड कोमा में है ना, यही है वो direct speech जो आपको इनडायरेक्ट में चेंज करनी है। ये reporting verb है, ये रिपोर्टिंग स्पीच है, ठीक है बेटा, reported speech, ये reporting verb। अब मुझे ये बताओ सैड का क्या करें? आपको मैं बताने जा रहा हूं, अगर सैड के बाद टू लगा के मी लिखा है तो ही टोल्ड को लाना, नहीं तो मत लाना। बताता हूं क्यों, क्योंकि टोल्ड एक ट्रांजिटिव वर्ब है, इसको ऑब्जेक्ट चाहिए ही चाहिए। तो अगर आपके पास मी नहीं हुआ तो टोल्ड आएगा ही नहीं, क्योंकि इसको तो मी चाहिए। कई बार इन्वर्टेड कोमा सैड के बाद ही आ जाता है, टोल्ड मी आ गया। और अब ये चीज याद रखना, अगर ये पास्ट में है ना तो ही यहाँ पे कॉन्सेप्ट लगाना किसके, जो अभी सिखाए थे टेंस चेंज करने के, और अब क्या, और क्या चेंज करने थे, कुछ वर्ड्स चेंज करने थे। वो प्रोनाउन तो चेंज होंगे ही होंगे, चाहे मेन क्लोज प्रेजेंट है चाहे फ्यूचर है, विल से भी है चाहे भी, पर टेंस कब चेंज होंगे, जब ये पास्ट होगा। हमने टेंस में भी की है ये चीज, ये पास्ट होता है तभी ये पास्ट हो जाता है, narration कुछ नहीं है, तभी ये टेंस के रूल रखते हैं। जब ये बात पुरानी हुई नहीं, मान लो ये यहाँ क्या होता है, ही सेज, अगर सेज है तो बात पुरानी ही नहीं हुई, और बात पुरानी नहीं हुई तो I am playing, I am playing ही बोल दिया, मतलब अभी की अभी सुना दिया। और नाउ का नाउ ही रहा, टुमारो का टुमारो ही रहा, दिस का दिस ही रहा। अगर ही सेज है ना तो दिस का दिस ही रहेगा, क्योंकि वो घर गया ही नहीं, पुराना हुआ ही नहीं, यहीं का यहीं बता दिया ये चेयर है, ठीक है। बट प्रोनाउन चेंज हमेशा होंगे, याद रखना, ठीक है। तो ही टोल्ड मी आ गया। अब बेटा अब आपको क्या करना है, ये, ये सेंटेंस कहाँ से शुरू था, ये इन्वर्टेड कोमा से, पर ये वाला कहाँ से शुरू है, ही से। तो आपको पता है एक क्लोज में एक वर्ब आ सकती है, बाकी अगर एक और सेंटेंस को क्लोज को जोड़ना है तो आपको कंजंक्शन चाहिए, तो टोल्ड के साथ हमेशा लगती है डैट। अब ये स्पीच है जो चेंज करनी है, जो अभी सिखाया वो लगा दो इस पे, ठीक है बेटा। हाँ पहले सन वन टू थ्री कर लें, आई देखो सन कैसे अप्लाई करना है, पहले मैंने सन लिखा था ना, सन यहां देखना है, वन टू थ्री यहां लिख, यहां देखना है, बस इतना याद रखना। बस अब सन वन टू थ्री लगा दो, सन वन टू थ्री, हाँ सन इधर, वन टू थ्री इधर। कौन सा पर्सन है, पर्सन बोलना इसे, कौन सा पर्सन है, फर्स्ट, किसके अकॉर्डिंग चेंज, सब्जेक्ट, वो यहां से उठाना है, यहां से उठाना है ही। तो यहां मेरे लिए मैं आई हूं, तुम्हारे लिए ही हूं, ठीक है बच्चे, ऐसे आया। पर तुम्हें ये कहां से बना सन वन टू थ्री ये बताता हूँ। ही सेड टू मी, साफ पता लग रहा है ही कौन है, स्पीकर है, मी लिसनर है, बस आपको पता आई क्या है, फर्स्ट पर्सन, फर्स्ट पर्सन को तो स्पीकर कहते हैं, तो यहां से स्पीकर आ गया। यू होता, आपको पता ये लिसनर होता है, तो यही तो लिसनर है, इसे लिख देते, बस ये वहीं से सन वन टू थ्री बना और कुछ नहीं। चलो, he told me that he was playing, now change into then, हो गया सही, बन गया, सारे कॉन्सेप्ट लगा दिए, क्योंकि बस ये शर्त है मेन क्लोज पास्ट में होना चाहिए, फ्यूचर में भी ना बेटा विल से तब भी नहीं चेंज होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, जैसे एक बिना उसका करवा देता हूँ। He said.
I teach you, मैं तुम्हें पढ़ाता हूँ। अब आ जाओ। अब बेटा टोल्ड आ ही नहीं पाएगी बिकॉज टोल्ड को ऑब्जेक्ट चाहिए मी, ठीक है, और वो आपके पास है नहीं। अगर ऑप्शन में अपनी तरफ से ले लेता है तो वो ऑप्शन भी ठीक है, बट टेंस ठीक होना चाहिए। ये नहीं एक सैड वाला ऑप्शन है टेंस गलत है, और एक टोल्ड वाला ऑप्शन है जिसमें अपनी तरफ से मी ले रखा है वो टेंस सही है, तो ये लगाओगे अपनी तरफ से, मतलब ग्रामर का स्ट्रक्चर पूरा होना चाहिए, रटना नहीं है। तो सैड और टोल्ड का लगभग मतलब सेम होता है, तो सैड का सैड रहेगा। क्यों रहेगा बेटा सैड के साथ? क्योंकि टोल्ड आएगा तो वो मी मांगेगा, और सैड ट्रांजिटिव वर्ब है, और किस केस में ट्रांजिटिव है? नॉन लिविंग के केस में, तो ये एक ऑब्जेक्ट ले सकता है। बट जो अभी हमने टोल्ड वाला सेंटेंस किया था ना बेटा, ये देखो आपको लगेगा ये टोल्ड मी है, ये नया क्लोज शुरू है, जिसे डीप नॉलेज है ना उसे अच्छे से पता है ये असली में ये टोल्ड का स्ट्रक्चर है। ये फर्स्ट ऑब्जेक्ट, अभी कहा था ना टोल्ड डाई ट्रांजिटिव है, ये दूसरा ऑब्जेक्ट, ये जैसे यहाँ समथिंग है ना, ऐसे ही टोल्ड मी what, ये इसका सेकंड ऑब्जेक्ट है, और पूरी की पूरी लाइन भी नाउन हो सकती है, उसे बस नाउन क्लोज बोलते हैं। ही टोल्ड मी what, पूरी लाइन अब ऑब्जेक्ट हो तो बीच में कंजंक्शन लगानी पड़ती है। यहाँ पूरी लाइन ऑब्जेक्ट नहीं है, प्योर नाउन प्रोनाउन ऑब्जेक्ट है, कोई कंजंक्शन की जरूरत नहीं है। यहाँ पूरी लाइन सेकंड ऑब्जेक्ट बनकर बैठी है, इसलिए बीच में कंजंक्शन लगाने की जरूरत है बेटा, ठीक है, क्योंकि इसमें भी वर्ब है। चलिए नेक्स्ट देखो, और सैड मैंने कहा था लिविंग के केस में इंट्रांजिटिव है तभी बीच में टू लगता है, बट नॉन लिविंग के केस में ट्रांजिटिव है। तो ये सैड what आपको लगेगा इस क्लोज को इस क्लोज से जोड़ना है इसलिए कंजंक्शन नहीं बेटा, ये कहीं ना कहीं सैड का ऑब्जेक्ट है, एक ऑब्जेक्ट ले सकती है ना, he said something, non living object है, लाइन हमेशा नॉन लिविंग मानी जाती है, ही सैड what, तो इस क्लोज को इस क्लोज से जोड़ना है यूं बोल लो, चाहे इस सैड का ये ऑब्जेक्ट है यूं बोल लो, ठीक है। डेट आई, हाँ आई फर्स्ट पर्सन, किसके अकॉर्डिंग चेंज, सन वन टू थ्री, सन वन टू थ्री, सन इधर वन टू थ्री इधर, कौन सा पर्सन फर्स्ट, किसके अकॉर्डिंग चेंज, सब्जेक्ट कौन है, ही, मेरे लिए मैं आई हूँ, तुम्हारे लिए ही हूँ। फर्स्ट फॉर्म किसमें चेंज, टोट, क्या आ जाएगा यू, यू आ गया बेटा, यू भी चेंज करो। कौन सा पर्सन, सेकंड पर्सन, किसके अकॉर्डिंग चेंज, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट तो है ही नहीं, फंस गए, ऑब्जेक्ट तो है ही नहीं, तो कोई तो होगा, क्या पता उसने रीमा रीटा को कहा हो, सीता को कहा हो, ऑप्शन से होगा, पर ज्यादातर ही सेड टू मी होता है, मी को ही कहा होता है, तो यहाँ अपनी तरफ से मी लिख दो, वो कुछ भी सकता है, ऑप्शन से होगा, ठीक है। तो यहाँ अगर बेटा मैं पहले बता रहा हूँ सेज होता ना तो यहाँ कुछ भी चेंज ना होता एक्सेप्ट प्रोनाउन, बस प्रोनाउन चेंज होते हैं। एक चीज और सीख लो, यहाँ सैड है बट यहाँ अगर कोई यूनिवर्सल ट्रूथ दिया हुआ है ना, जैसे यूनिवर्सल ट्रूथ ऐसे मान लो the sun rises in the east, आप चाहे घर जाके सुनाओ चाहे दस साल बाद सुनाओ, वो पुराना नहीं होगा, वो प्रेजेंट में ही रहेगा। यूनिवर्सल ट्रूथ, मुहावरे, ईडियम्स, प्रोवर्ब्स, ये चेंज ना किया करो क्योंकि ये हमेशा ही ठीक रहते हैं, प्रेजेंट में रहते हैं। साइंटिफिक फैक्ट, पानी हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे उबलता है, आप चाहे कितना ही पास्ट कर लो उबलता ही बोलोगे, ये नहीं उबलता था। तो सिंपल बातें चेंज करनी होती। तो ये थी हमारी फर्स्ट टाइप बच्चों, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट टाइप में आपसे पूछेगा बेटा इंटेरोगेटिव, कौन सी पूछेगा?
इंटेरोगेटिव बड़ा ही आसान है, कोई दिक्कत नहीं है, वही चीज है, कर लेते हैं एक बार। क्वेश्चन बेटा दो टाइप का होता है, आपको पता होना चाहिए पहले तो। कुछ question helping verb subject plus main verb से स्टार्ट होते हैं, कुछ क्वेश्चन में आगे डब्ल्यू एच लगा होता है, ये होते हैं एक्सप्लेनेशन वाले क्वेश्चन, ये होते हैं येस और नो वाले। क्या तुम खेले थे? हाँ ना। तुम क्यों खेले थे? इसलिए खेला, ये एक्सप्लेनेशन। पर हेल्पिंग वर्ब यहाँ भी आएगी, नहीं तो क्वेश्चन ही नहीं बनता। मेन वर्ब ऑब्जेक्ट वही, क्वेश्चन मार्क क्वेश्चन मार्क, ये वाली type. He said to me are you playing, are you, ये करो। हाँ क्वेश्चन है बेटा, देखो क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन में टोल्ड गायब हो जाएगा, आपको पता है क्या तुम खेल रहे हो, ये मैं तुमसे क्या पूछ रहा हूँ, क्या तुम खेल रहे हो, घर जाके यूँ कहोगे मेरे को बता रहे थे, पूछ रहा हूँ मैं तुमसे ट्रेन कब आएगी, बता थोड़ा रहा हूँ, पूछ रहा हूँ। पहले मैं बता रहा था मैं पढ़ा रहा हूँ, मैं खेलता हूँ ये, अब मैं क्या कह रहा हूँ ट्रेन कब आएगी, क्या तुम खेलते हो, वो करते हो, क्या तुम लेटर लिखते हो, ठीक है। अब मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ तो आप लिखोगे आस्क, और आस्क भी बेटा ड्राई ट्रांजिटिव है, टोल्ड की तरह सेम, इसको मी चाहिए। और यह याद रखो अब तक सैड टू मी नहीं था तो टोल्ड नहीं आता था, अगर टू मी था तो आता था, और सैड होता था तो सैड का सैड रहने देते थे, क्योंकि सैड और टोल्ड लगभग सेम थे। पर अब क्वेश्चन वाली टाइम में मी पक्का दिया होगा, और ना भी दिया हो तो अपनी तरफ से ले आना, यूँ ना कहना सैड का सैड रख दूँगा, नहीं, क्वेश्चन है तो आस्क लिखना ही पड़ेगा बेटा, आस्क लिखना ही पड़ेगा, इतनी सी बात है। क्वेश्चन है तो आस्क आपको लिखना ही पड़ेगा। करें नेक्स्ट, अपनी तरफ से मी लाओ, क्योंकि इसको तो ऑब्जेक्ट चाहिए चाहिए, ट्रांजिटिव वर्ब है, ट्रांजिटिव भी छोड़ो, डाई ट्रांजिटिव वर्ब, अभी बताता हूँ कैसे, ठीक है। वहां तो सैड का सैड चल जाता था क्योंकि टोल्ड और सैड लगभग सेम चीज है, बताना कहना। चलो ही आस्क मी, अब ये क्लोज को इस क्लोज से जोड़ना है, आपको लग रहा होगा, पर मुझे साफ पता है ये डाई ट्रांजिटिव वर्ब है। He ask me question, he ask me what, ये इसका सेकंड ऑब्जेक्ट है, ठीक है। चाहे आप जो मर्जी समझो कि नेक्स्ट क्लोज है, पर मुझे पता है, ठीक है। अब जिसे ज्यादा नॉलेज है उसे पता होता है डीप नॉलेज की ये इसी का ऑब्जेक्ट है, सेकंड ऑब्जेक्ट है। ही डाई ट्रांजिटिव वर्ब है, एक ऑब्जेक्ट मिल गया, सेकंड की तलाश में अब ये, हाँ इस पर ये पूरे ऑब्जेक्ट में वर्ब भी है तो कंजंक्शन लगा के जोड़ना पड़ेगा। अगर मेरे को सिंपल ऑब्जेक्ट दूं, ही आस्क मी क्वेश्चन, अब आपको कोई कंजंक्शन नहीं आएगी क्योंकि ये प्योर नाउन है। हाँ ही आस्क मी, क्या लिखे, इफ, क्या लिखोगे, इफ, डैट नहीं आएगा। क्यों बेटा? क्योंकि डैट तब लगती है जब हम एक्सप्लेनेशन देते हैं, और इफ या वेदर तब लगती है जब हम डाउट में होते हैं। किसमें होते हैं बेटा? डाउट में। ही आस्क मी इफ लग गई। हाँ अब एक चीज पे आ जाओ, ये क्वेश्चन है ना, क्योंकि ये इन्वर्टेड कोमा में यहीं से स्टार्ट है हेल्पिंग वर्ब से, पर ये सेंटेंस कहां से स्टार्ट है, इनडायरेक्ट वाला, ही से, और ही से कभी क्वेश्चन स्टार्ट नहीं होते, ठीक है बेटा। ये आर से स्टार्ट है, ये क्वेश्चन है हेल्पिंग वर्ब से, ये ही से स्टार्ट है, ठीक है, क्योंकि ये इन्वर्टेड कोमा यहां से स्टार्ट नहीं है, ही से, ये इन्वर्टेड कोमा वाली लाइन को ही सोल्व कर रहे हैं हम। ही आस्क मी, ये ही से स्टार्ट है, इसलिए ये क्वेश्चन रहेगा ही नहीं, क्योंकि ये कंजंक्शन आ गई और कंजंक्शन के बाद सब्जेक्ट आएगा। तो याद रखना direct तो क्वेश्चन हो सकता है, जैसे पूछ के देखता हूँ ट्रेन कब आएगी, क्वेश्चन है ना, घर जाके बताओ। सर मेरे से पूछ रहे थे कि ट्रेन कब आएगी, तो ये तुमने बताया है, अंश मेरी बात बोल ली है, क्वेश्चन नहीं किया वापिस जाके, तो क्वेश्चन रहता ही नहीं है। और बेटा अगर क्वेश्चन रहता ही नहीं है आर यू प्लेइंग, तो इसे मनी मन सिंपल पहले ही बना लो, फिर उस पर नरेशन लगा लो। बोलो सिंपल कैसे बनेगा ये, इसके बाद आर रख दो, लो बन गया सिंपल। हेल्पिंग में वापिस रख दो, बन गया सिंपल, बन गया ना। अब आपको क्या करना है बेटा, इसको सोल्व करना है। क्या करना है, इसको सोल्व करना है बस, और कुछ भी नहीं करना, तो सोल्व करना है, ठीक है। हाँ, यू आर प्लेइंग को बस सोल्व करना है बेटा। कैसे सोल्व करना है बताओ, बोलो। यू वही सन वन टू थ्री लगाना है। अब आपको आर यहाँ रखना है, इस पे नरेशन नहीं लगा, ये तो मैंने कहा था क्वेश्चन रहेगा नहीं क्योंकि ये तो ही से स्टार्ट है, कंजंक्शन के बाद तो सब्जेक्ट लिखते हैं। अब इसे सिंपल बना दो। सिंपल कैसे बनाओगे, you I sun one two three I, are playing change into was playing. हाँ जी ठीक है, एक कर लेते हैं हम डब्ल्यू एच वाला। वेदर भी लगा सकते हो बेटा, इफ और वेदर सेम ही होते हैं। वेदर डेट एक्सप्लेनेशन के लिए होती है, वेदर डाउट के लिए होती है, ये करूं या ये करूं। और क्वेश्चन में भी तो यही होता है, हाँ या ना, इसलिए लगती है। और वेदर का कई बार मतलब इफ होता है, ये इफ अगर वाला इफ नहीं है, वेदर का ही सब्स्टिट्यूट है, ठीक है। एक और देखो, he said to me when will the train come, ऐसे अराइव लिख देते हैं, अराइव। चलो क्वेश्चन है, आज सोल्व करें। He asked me, he asked me. अब आप इफ या वेदर लगाओगे, डेट लगाओगे, बताओगे, कुछ भी लगाने की जरूरत नहीं है बेटा। ये डब्ल्यू एच वाले क्वेश्चन आ गए, दो टाइप है क्वेश्चन के डब्ल्यू एच वाले। अब जैसे ही मैं व्हेन लिखूंगा तो सबको पता है डब्ल्यू एच जब बीच में होता है तो वो खुद कंजंक्शन का काम कर जाता है, और कंजंक्शन आ गया, अब आपको पता है सब्जेक्ट आएगी, मेन वर्ब, हेल्पिंग वर्ब जो भी है यहीं आएगा, क्योंकि कंजंक्शन के बाद सब्जेक्ट आता है। ये क्वेश्चन when से स्टार्ट है, ये ही से स्टार्ट है, तो ये क्वेश्चन रहेगा नहीं। कब ट्रेन है ये क्वेश्चन रहेगा नहीं, तो आप पहले से ही ऐसे कर दो, हेल्पिंग वर्ब वहां लिख दो, लो यहीं लिख दो, इस पे नरेशन लगा दो। When the train will arrive, क्या आएगा, when the train would arrive, when the train would arrive. बस इतना सा क्वेश्चन वाले हैं, ठीक है बेटा। तो ये क्वेश्चन वाले। नेक्स्ट आपके आते हैं इंपेरेटिव। मैं बेसिक बेसिक से बता रहा हूँ फटाफट। Imperative sentence, he said to me close the door. और इंपेरेटिव सेंटेंस उनको कहते हैं बेटा, कई बार बता चुका हूँ, जो सामने वाले को ऑर्डर देने वाले, रिक्वेस्ट देने वाले, एडवाइस देने वाले, गेट बंद कर दो हमें। और इसकी पहचान है वी वन से स्टार्ट होंगे ये, किससे होंगे, वी वन से, ठीक है।
तो ऑर्डर, रिक्वेस्ट या एडवाइस, अब आपको पता है क्लोज है तो आपको यहाँ लिखना पड़ेगा ordered. He ordered me, please होता तो रिक्वेस्ट है, बाकी ऑर्डर एडवाइस कुछ लिखो, स्ट्रक्चर आना चाहिए। ही ऑर्डर्ड मी, अब पता है आपको बेटा यहाँ सब्जेक्ट तो है नहीं, तो आपको कंजंक्शन लगा के आपको क्लोज टू क्लोज बनाने की जरूरत ही नहीं है। You don't need to make two clauses, आपको जरूरत ही नहीं है, क्योंकि ये सिंगल क्लोज में सेंटेंस खत्म हो जाएगा, सिंगल क्लोज में, क्लोज द डोर, ठीक है, क्योंकि यहाँ सब्जेक्ट ही नहीं है, कंजंक्शन में तो सब्जेक्ट आता है, और सिंगल क्लोज में खत्म होने के लिए मैंने आपको बताया कई बार एडवांस वर्ब यूज हो सकती है, क्योंकि एक क्लोज में एक ही वर्ब आ सकती है, या तो कंजंक्शन लगा के नया क्लोज स्टार्ट करो बेटा, पर अगर आपको एक ही क्लोज बनाना है, मेन वर्ब एक ही आ सकती है, बाकी सब एडवांस वर्ब आएंगी। एडवांस वर्ब अपना शक्ल नाउन जैसी बना लेती है, अपने आगे टू लगाया नाउन बन गई, अपने आगे आईएनजी लगाया नाउन बन गई, जिसे कहते हैं इन्फिनिटिव जेरेंड। अब देखो एक क्लोज में एक वर्ब आ सकती है वो जो कि ऑलरेडी आ चुकी, ऑर्डर्ड। अब आपको पता है एक वर्ब और आपका इंतजार करिए, बंद करना, तो आप एक काम करो फटाफट टू लगा दो इस क्लोज के आगे ताकि ये इन्फिनिटिव बन जाए क्लोज। पर ये अपने आप को नाउन की जगह पर बैठ गई ना, क्योंकि वर्ब एक ही आ सकते हैं, नाउन अभी आ सकता है, पर याद रखना ये एडवांस वर्ब है, अपने आप को वर्ब मानती है, नाउन की जगह पर है, वर्ब मानती है, तो आगे ये ऑब्जेक्ट लेना ये भी शुरू कर देती है, क्लोज डोर, जैसे वर्ब के बाद आते हैं। ऐसे ही मैंने कई बार बता रखा है, I want, मैं चाहता हूँ, वर्ब आ गई, खेलना, एक वर्ब और मुंह से निकल गई, प्ले, खेलना, दो वर्ब साथ में आ नहीं सकती, नाउन बना लो टू प्ले, पर याद रखना प्योर नाउन नहीं है, वर्बल नाउन है, वर्ब जैसा है, तो ये भी अपने बाद ऑब्जेक्ट ले सकती है क्योंकि वर्ब के बाद साउंड आती है, ठीक है। He ordered me to close the door, अगर प्लीज लिखा होता तो requested me to close the door. तो ये वर्ब, ये इसका ऑब्जेक्ट, ये सेकंड ऑब्जेक्ट बनकर बैठ गई बहरूपिया, ये एडवांस वर्ब मानी जाएगी, मेन वर्ब यही है, और ये अपने आप को वर्ब मानते हैं। इनमें एक बात ध्यान रखने वाली बात यह है बेटा, कई बार मी नहीं लिखता बीच में, गलत हो जाएगा, पहले बता रहा हूँ, डाई ट्रांजिटिव है, मी नहीं लिखा आपको, इसका मतलब इस वर्ब को आगे बढ़ाना ही नहीं आता, ठीक है बच्चों। He ordered me to close the door, लगाना ही लगाना पड़ेगा, कुछ भी हो जाए, आगे बात समझ, ठीक है। कई बार ऐसे अगर बोल दोगे ना आप ही ऑर्डर्ड या he advised to close the door, तो इसका मतलब देखो क्या बन गया, ही ऑर्डर्ड, आपको पता है ये भी वर्ब है, चाहे ये नाउन बनकर बैठी है, ये है तो वर्ब ही, और वर्ब होती है तो उसका डूअर तो होता ही है, सब्जेक्ट तो होता ही है, दूर दूर तक कोई दिख रहा है ही के अलावा नहीं, इसका मतलब पता क्या बन गया, ऑर्डर भी ही ने दिया, बंद भी ही करेगा, क्योंकि और तो कोई दिख नहीं रहा। ऐसा हो सकता है ऑर्डर भी मैं दूं, बंद भी खुद करूं, तो आपको यहाँ बीच में मी लिखाना पड़ता है। ऐसे मान लो ये डाई ट्रांजिटिव है, ट्रांजिटिव ऑब्जेक्ट चाहिए होता है, तो अब तक सारी डाई ट्रांजिटिव ही आई है लगभग। Told me something, asked me something, ordered me, requested me, advise me भी ऐसी है। तो ये थे बेटा क्वेश्चन, ठीक है, इंपेरेटिव। अब आप कर लो, हाँ इंपेरेटिव सेंटेंस ही थे, और एक इंपेरेटिव सेंटेंस अभी भी कंप्लीट नहीं हुए, लेट वाले भी आते हैं, और लेट भी डरना नहीं है, क्लोज द डोर जैसे वी वन से स्टार्ट होते हैं, ये इनकी पहचान होती है, close the door V one से। तो अगर मैं लेट से भी बनाता हूँ ना कोई sentence, let me go, let me go, तो ये इंपेरेटिव है, ये वी वन ही है, लेट का मतलब बस अलाउ है। और याद रखना, अभी बना के देखते हैं, he said to me, he said to me let me go, मुझे जाने दो, रिक्वेस्ट मान लो, ठीक है, रिक्वेस्ट मानो, ऑर्डर मानो, जो भी है वही है। ही रिक्वेस्टेड मी।
हाँ तो ये वही वर्ब है, इसको नाउन बनाना पड़ेगा क्योंकि एक वर्ब ऑलरेडी आ चुकी है तो क्या लिखो आप? टू लेट आगे पर ये अपने आप को वर्ब मानती है, इसलिए ये भी डाई ट्रांजिटिव आगे ऑब्जेक्ट ले रही है। To let first person change into subject ये नहीं ही लिख देना यहाँ पे। फ़र्स्ट पर्सन चेंज किसके अकॉर्डिंग सब्जेक्ट और ही नहीं लिखना क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव केस है तो ही का भी क्या आएगा? ऑब्जेक्टिव केस हिम को। ठीक है लेट कैसी वर्ब है बेटा? लेट अभी तक जितनी भी वर्ब करी है हमने बेटा, वो एडवांस वर्ब किसको बनाती है? आगे जाने की सेंस है इन्फिनिटी को, जैसे I want to play I decide to go पर मैं आपको कुछ वर्ब दे रहा हूँ लेट मेक ये बेर इन्फिनिटिव लेती है। बेर इन्फिनिटिव का मतलब देखो, मैं उसे खेलने नहीं दूँगा I will not let him आ गया लेट अब एडवांस हो जाएगी खेलना, बच रही है ना मेन वर्ब तो आ गई, एक ही क्लोज आ गया, अब सारी एडवांस ये सिर्फ़ टू वी वन को नहीं वी वन को ही एडवांस वर्ब मानती है, इसे कहते हैं bare infinitive let him play let him go ऐसी मेक भी है। I made him wash the clothes मैंने उसको कपड़े धोने के लिए बनाया। हेल्प भी I help him wash the clothes V one लेती है टू वी वन लेती है, क्योंकि एक ही साउंड में निकलने का टू रिप्लेस हो जाता है। बाकी सब इन्फिनिटिव को लेती है। I ordered him to play I advise him to go ठीक है? तो लेट हिम प्ले और अगर आप लेट की जगह अलाउ लिख बैठे बेटा अलाउ भी होता है ना लेट का मतलब तो अलाउ तो आपको पता ही है, आगे क्या लेगी? टू वी वन देखो, अब ये क्या हुआ है? यहाँ मेन वर्ब आ गई है। अब ये एक और वर्ब थी, इसे नाउन बना लिया। पर ये भी अपने आप को वर्ब मानती है, आपको पता है एडवांस वर्ब है वर्ब मानती है तो ये भी तो अपने बाद ऑब्जेक्ट ले सकती है और डाई ट्रांजिटिव हुई तो दो ऑब्जेक्ट भी ले सकती है, जैसे रिक्वेस्ट ने ले रखे हैं, एक फ़र्स्ट ये, ठीक है? तो ये लेट नामक वर्ब के ऑब्जेक्ट है, क्योंकि ये भी तो वर्ब ही है, बेशक से नाउन बनकर बैठी है तो लेट ने फ़र्स्ट ऑब्जेक्ट लिया, ये सेकंड बेर इन्फिनिटिव बनकर बैठ गया, क्योंकि इन एडवांस वर्ब का काम ही यही है, नाउन बनकर बैठ जाती है, पर अपने आप को वर्ब भी मानती है, ऑब्जेक्ट लेने के लिए बस। तो ये क्वेश्चन हो गया। इंपेरेटिव सेंटेंस अभी भी खत्म नहीं हुआ है, एक क्वेश्चन और आता है इंपेरेटिव में लेट वाला। कहोगे ये कर तो लिया लेट, बेटा लेट हिम let me सब सही है। लेट अस वाला क्वेश्चन आ गया ना तो आप फंसोगे। Let us go to see the Taj Mahal, ये करके दिखाओ। सिर्फ़ ये टाइप अलग है इंपेरेटिव सेंटेंस की अस वाली। और जब भी लेट के बाद अस लगता है, आओ खेलें, आओ पार्टी करें, तो जब हम सब मिल बांट कर ही प्लान बना रहे हैं तो ना ये ऑर्डर है, ना ये रिक्वेस्ट है, ना ये एडवाइस है, <laughs> क्योंकि इसमें हम सब मिल बांट के आए हुए हैं। लेटर्स इसकी पहचान है लेटर्स वाले क्वेश्चन। तो ऐसे केस में ना आप ऑर्डर लिखोगे ना रिक्वेस्ट है, वही इंपेरेटिव वी वन है। आप इस सेंटेंस को स्टार्ट करोगे सजेस्टिव से, प्रपोज, सजेस्टेड से या प्रपोज से। और याद रखना ये सजेस्टेड और प्रपोज सैड की तरह है, एस से सैड, एस से सजेस्टेड, ये मी नहीं ले सकती, इंट्रांजिटिव वर्ब है, और जो इंट्रांजिटिव होते हैं उनके बीच में प्रीपोजिशन लगता है। तो ये टू मी नहीं ले सकती। मैं पहले बता रहा हूँ मी ना लिख देना, जैसे अभी सोचो ये एक ही क्लोज में खत्म ना, ये सैड की तरह है, ये नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट ले सकती है। ही सैड व्हाट, तो सैड व्हाट तो डेट लगा के ऑब्जेक्ट दे देते हैं हम। ये ऑब्जेक्ट ही होता है बेटा, ही सैड समथिंग, ऑब्जेक्ट है ना, ही सेड समथिंग। ऐसे अगर मैं लिखता हूँ he said that he would come, तो आप ये मत समझो ही वुड कम कोई नई चीज है, ये सेड वर्ब है, ये इसका ऑब्जेक्ट है, ही सेड व्हाट, इसमें क्या कहा कि वो आएगा, ये ऑब्जेक्ट है, पूरी लाइन भी ऑब्जेक्ट हो सकती है, इसे नाउन तो नहीं बोल पाओगे, नाउन क्लोज बोल दिया करो, और पूरी लाइन जब भी ऑब्जेक्ट हो तो कंजंक्शन लगानी पड़ती है। ही सेड समथिंग में प्योर प्रोनाउन है, इसमें नाउन क्लोज बोलोगे, नाउन नहीं बोलोगे, ठीक है। अब सजेस्टेड इंट्रांजिटिव है, टू मी, मी तो ले नहीं सकती, तो आप इसको एक ऑब्जेक्ट ले सकती है, ट्रांजिटिव है नॉन लिविंग के केस में, लिविंग के केस में इंट्रांजिटिव है। तो जो वर्ब अगर इंट्रांजिटिव है लिविंग के केस में तो जरूरी नहीं है वो नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट भी ना ले पाए, नॉन लिविंग ले सकती है। ऐसी सजेस्टेड व्हाट नॉन लिविंग ले सकती है। डेट आ गया, और डेट बेटा अगर कंजंक्शन आ गई तो अब तो मजबूरी होगी, दो क्लोज बनाने पड़ेंगे। You need two clauses because you put here conjunction, तो आपको सब्जेक्ट चाहिए अब, ठीक है। अब सब्जेक्ट को ना अस है, ही सेड टू मी, उसने कहा आओ ताजमहल देखने चले, मैं इंक्लूड हूँ ना, क्योंकि ये कहानी लग रहा है मैं ही सुना रहा हूँ तो मैं इंक्लूड हूँ। कई बार दे भी आ जाता है, कई बार वी का वी भी रह जाता है। वी में सन वन टू थ्री नहीं लगता, अपना दिमाग लगता है इसमें क्या आएगा, दे लगता है ज़्यादातर, क्योंकि वी क्या है फर्स्ट पर्सन, फर्स्ट पर्सन तो ही है, ही तो अकेला है, ये तो वी थे, तो यहाँ आप लिखते हो वी। और सेम मीनिंग लिखने के लिए आज वो ताजमहल देखने चले, हमेशा इसमें शुड लगाना, तभी सेंस सेम रहेगी। शुड मॉडल आना ही आना चाहिए ऐसे क्वेश्चन में, सजेस्टेड या प्रपोज। आगे शुड लिखो, बाकी मॉडल के बाद वी वन आ गई, आगे एडवांस वर्ब आ गई, और एडवांस वर्ब की शक्ल सेम रहती है क्योंकि एक क्लोज में एक वर्ब ऑलरेडी आ चुकी है, ये भी अपने आप को वर्ब मानती है, तो सी वट ताजमहल। तो सजेस्टेड और प्रपोज वाले क्वेश्चन आ जाए तो आगे शुड लगाना और वो पहचान है लेटस वाले क्वेश्चन, ठीक है बेटा। नेक्स्ट करते हैं, next type exclamatory sentence last type. हाँ बताओ, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। हाँ, इन्हें इन सेंटेंस को कहते हैं, या तो ये वर्ड्स के पीछे आपको कुछ साइन मिलेगा ऐसे एक्सक्लेमेटरी का, या फिर आपको मिलेगा बेटा कुछ सेंटेंस के लास्ट आपको ये साइन मिल जाएगा तो आप समझ जाना टाइप। सैड प्लस अल्लाह आ जाए, एक्सक्लेम लगाना है अब सैड की जगह, जैसे अब तक टोल्ड कर रहे थे। तो एक्सक्लेम के बारे में भी आपको सिखा दूं, ये एक्सक्लेम मी नहीं होगा कभी भी, यूं ना बोलना एक्सक्लेम मी मुझे चिल्लाया, नहीं, एक्सक्लेम भी वही है सैड की तरह डैट लेगी, बस एक ऑब्जेक्ट लेगी वट वाला, एक्सक्लेम वट, मी नहीं लेगा टोल्ड आस की तरह। तो ये एक्सक्लेम एक और वर्ब मिलेगी जो सजेस्टेड की तरह है, सैड एक्सक्लेम, ये मी नहीं लेती है। ये एक्सक्लेम लिखो, ये अपनी तरफ से एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन डाल देते हैं कि भगवान को कब याद करता है आदमी दुख में, एक्सक्लेम विद सोरो, फिर आप डेट लगा दोगे क्योंकि असली में ये एक्स्ट्रा है, एक्सक्लेम व्हाट, असली में ये क्लोज जोड़ रही है, एक अपना ऑब्जेक्ट ले रही है, ठीक है। हुर्रे आ गया तो हुर्रे आ गया तो भाई खुशी में एक्सक्लेम्ड विद जॉय लिख देना, और अपना हुर्रे में ये लिख दोगे। और आपका क्या कहते हैं, ओ बोलते हैं, ओ कब बोलते हो बेटा, ओ सरप्राइज, सरप्राइज में बोल देना या रिग्रेट में, ठीक है ना। फिर एक लास्ट बेटा आपको मिलेगा सैड प्लस ब्रावो। ब्रावो कब बोला जाता है किसी को, ब्रावो ये तारीफ करते हुए बोला जाता है। तो यहाँ पे एक्सक्लेम्ड, भाई तूने बहुत अच्छा किया, विद अप्लोज, अप्लोज का मतलब तारीफ, फिर अपना डेट लगा के सेंटेंस लगा देना टेंस के अकॉर्डिंग जो भी चाहिए। और या फिर कई बार बेटा एक्सक्लेम को वर्ब ना बना के ये अप्लोज नाउन को वर्ब बना लेता है, अपलोडेड, अपलोडेड, और ये हिम लेती है, कोई भी मी हिम, ये डाइट्रांजिटिव तो नहीं है पर मी जरूर लेती है। किसकी तारीफ की, हिम की की। क्या कहते हुए की, एक एडवांस वर्ब और लगानी पड़ती है क्योंकि एक क्लोज में एक वर्ब आ सकती है। कहते हुए कॉन्टिन्यूटी, कॉन्टिन्यूटी में जैसे भागता हुआ डियर, रनिंग डियर, ठीक है, सीइंग अ लॉयन, देखते ही, ऐसे सेंस आती है, क्रोलिंग, रोता हुआ बच्चा, ठीक है, कहते हुए उसने उसकी अपलोड की तारीफ की, कहते हुए सेइंग that, या पूरा कर देना। और यह एडवांस वो अपने आप को वर्ब मानती है, इस ये भी अपना ऑब्जेक्ट लेगी, पूरी लाइन ऑब्जेक्ट है तो डैट लगेगा ही लगेगा, ठीक है। तो इस तरह से बना देना, आपका क्वेश्चन हो जाएगा, ये गारंटी है मेरी, ठीक है। देखो एक क्वेश्चन करवा दे, ही सैड अल्लाह, आ गया अल्लाह, we have won the match, उसने कहा हम मैच जीत गए, वी हैव, अल्लाह गलत लिख दिया, लॉस्ट द मैच लिख देता हूँ, we have lost the match, ठीक है, ये करो। ही एक्सक्लेम्ड, आ गया बेटा एक्सक्लेम्ड विद, हाँ भाई अल्लाह भगवान को सोरो, पर आपको लगा कि ये क्या आ गया, एक्सक्लेम वर्ब है भाई, इस वर्ब ये कैसी वर्ब है, मी तो लेगी नहीं ये, इसलिए मी देते भी नहीं है, पर ये वट ले सकती है, सैड की तरह ट्रांजिटिव है नॉन लिविंग के केस में, सैड what, exclaim what, इसका वट दो, ये रहा इसका वट। वी फर्स्ट पर्सन किसके कौन चाहिए, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या है, ही है, ही तो नहीं लिख दोगे, यहाँ तो बहुत सारे लोग जीतते हैं, तो ही का भी प्लूरल बना दो दे, तो ठीक है। सन वन टू थ्री लगता तो नहीं, अपना दिमाग लगता है, उसने कहा हम मैच जीत गए हैं, हम मैच जीत गए हैं, और अगर वो मैच जीत गए हैं तो वो मैं इंक्लूड नहीं हूँ इसमें जो मैं कहानी सुना रहा हूँ, होता तो मुझे क्या बोलने की जरूरत थी, ठीक है। उसने कहा, उसने कहा तो मैं नहीं हूँ इस टीम में, तो दे आएगा, ज्यादातर दे आता है वी में। They had won the, have V three change into had V three. और बेटा थर्ड पर्सन चेंज नहीं होता, मैं पहले बता रहा हूँ, मैच थर्ड पर्सन है, मैच को फुटबॉल थोड़ा बोलोगे, मैच तो मैच है, सन को तो सन बोलोगे, क्रिकेट को तो क्रिकेट बोलोगे, सीमा को तो सीमा बोलोगे। सन वन टू थ्री का मतलब है थर्ड पर्सन नो चेंज, ठीक है, ये था। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल और अच्छा सा करवाता हूँ। He said how beautiful is the rain, या how beautiful is the girl, कुछ भी लिख सकते हो। हाँ?
हाँ ये करते हैं। साइन से पता लग गया वही टाइप है। ही एक्सक्लेम्ड, हाँ भाई लड़की अच्छी है तो वो खुशी में कहा होगा उसने, ऐसे मान लो सरप्राइज है कुछ है, बस आपकी ग्रामर सही होनी चाहिए। एक्सक्लेम व्हाट, इसका स्ट्रक्चर आना चाहिए, मी नहीं लेती व्हाट लेती है, सैड की तरह सजेस्टेड की तरह एक ऑब्जेक्ट लेती है बस, ठीक है, व्हाट वाला डेट। अब ये क्वेश्चन ना समझ लेना बेटा कि ये तो क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच वाला क्वेश्चन है, अरे पीछे साइन देख लेना, ठीक है। How beautiful is the rain, ये कोई या ये कोई क्वेश्चन कर रहा हूँ मैं, कितनी सुंदर कैसे, एक तो होता है question how will you come, कैसे आओगे, how beautiful is the girl, कितनी सुंदर लड़की है, ये कोई क्वेश्चन है, ये एक्सक्लेम है, क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप क्या करें, ये हाउ ब्यूटीफुल आपको दिख रहा है, ये हाउ है, नहीं मुझे साफ साफ दिख रहा है ब्यूटीफुल एक एडजेक्टिव है और ये एडजेक्टिव के साथ लगा हुआ एडवर्ब है वेरी, मुझे इस हाउ में वेरी दिख रहा है साफ साफ, ठीक है। हाउ ब्यूटीफुल का मतलब वेरी ब्यूटीफुल होता है। आपको पता है ही आ गया, इज आ गया, लिंकिंग वर्ब आ गई। लिंकिंग वर्ब वो होती है जो सब्जेक्ट को ही क्वालिफाई करती है, मेन वर्ब होनी चाहिए ये नहीं इसके बाद प्लेइंग लगा रहे हो, मेन वर्ब बस आ गई, ही कोई क्वालिफाई करेगी, ही इज गुड आ गई, ही कोई क्वालिफाई करती है, ही इज गुड. और इस एडजेक्टिव की विशेषता के लिए वेरी नहीं आता, वही चीज होगी। देखो यहाँ डैट आ गया, सब्जेक्ट लाओ, सब्जेक्ट लाओ, सब्जेक्ट लाओ, कंजंक्शन आ गई है, सब्जेक्ट गर्ल को बना लो, गर्ल आ गया, द गर्ल इज है तो वॉज बोल दो, ठीक है। घर जाके बस सुनाना है आपको ये बात है, उसने बोला ऐसे सुंदर लड़की को ऐसा बोला, तो आप घर जाके बता दो द गर्ल वॉज, ठीक है बेटा। ये था क्वेश्चन, क्या ठीक है। इससे मिलता जुलता एक क्वेश्चन और आता है, व्हाट ए मैच वाला, he said comma what a surprise ले लो या व्हाट अ मैच ले लो, कुछ भी, ठीक है। ही एक्सक्लेम्ड, अब विद सरप्राइज लिखने की जरूरत नहीं क्योंकि आगे है, मैंने तो पहले ही कहा था ये तो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन होती है, असली में एक्सक्लेम को चाहिए होता है व्हाट, एक ऑब्जेक्ट चाहिए होता है डेट लगा के बस डेट। अब आपको पता है वहां तो how beautiful is the rain में रेन थी, गर्ल थी, गर्ल को आगे ले आए, यहाँ तो कोई सब्जेक्ट ही नहीं है। और जब भी कोई सब्जेक्ट ना हो तो अपनी तरफ से डमी सब्जेक्ट लगाते हैं हम इट. जैसे मैंने बोला दस बजे हुए हैं, it is ten o'clock, मौसम की जानकारी बतानी हो समय की तो इट लगता है। तो या तो आप यूं लिख दो सरप्राइज। ये जो व्हाट और हाउ है ना बेटा, ये देख लो किसमें चेंज हो जाते हैं, ग्रेट में या वेरी में, जो रिक्वायरमेंट हो। ग्रेट एडजेक्टिव है तो ये नाउन से पहले लगेगा, वेरी एडवर्ब है तो ये एडजेक्टिव को क्वालिफाई करेगा। हाँ भाई, व्हाट अ सरप्राइज, इट मान लूं, इट वॉज अ सरप्राइज लिख दिया सरप्राइज। अब कहोगे ये व्हाट क्या था, ये क्वेश्चन वाला व्हाट नहीं था, ये चौंकने वाला व्हाट था। अब इस सरप्राइज के लिए एडजेक्टिव बना लो इसको, मैंने कहा था ना वेरी या ग्रेट से रिप्लेस करा करो या व्हाट या हाउ को, जो चाहिए हो। तो यहाँ पे सरप्राइज नाउन है तो नाउन के लिए एडजेक्टिव आएगा ग्रेट। ठीक, क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है बेटा। सारी narration मैंने आपको पढ़ा दी 45 मिनट्स के अंदर अंदर। एक लास्ट टाइप रह गई है बेटा, ऑप्टेटिव सेंटेंस। ऑप्टेटिव क्या होते हैं? प्रे वाले, विश वाले, फेयरवेल हो तो फेयरवेल लगा देते हैं, ठीक है, इस तरह के सेंटेंस होते हैं, ठीक है। कॉन्ग्रेचुलेशन वाले कर लो, आज प्रे करते हैं किसी, ही सैड।
May God bless you, may God bless you से पता लग गया क्वेश्चन वो है, ऑप्टेटिव है, मतलब प्रे वाला है। तो अब यहाँ क्या करोगे, हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट से आगे है तो इसका मतलब ये नहीं है कि क्वेश्चन ही हो गया। हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट से आगे एडवर्ब हो तब भी आती है, एडवर्ब अपनी पोजीशन बदल ले, हम किसी के बारे में प्रे करें तब भी आती है, क्वेश्चन मार्क नहीं है ये। हाँ, ही सैड, प्रे लगाओ। हाँ, फिर से प्रे बेटा, प्रे मी, उसने मेरे से प्रेयर की नहीं, इसका मतलब प्रे भी कैसी वर्ब है, ट्रांजिटिव, डेट लेगी। प्रे भी कैसी वर्ब है, ट्रांजिटिव। किस केस में, सिर्फ नॉन लिविंग के केस में, मी नहीं चाहिए, टोल्ड की तरह नहीं है। अब तक जो डाई ट्रांजिटिव है वो ये करिए, टोल्ड मी लिया, फिर सेकंड ऑब्जेक्ट दे दिया कंजंक्शन लगा के, आस्क लिया, मी लिया, सेकंड ऑब्जेक्ट दे दिया, और रिक्वेस्ट, एडवाइस और अपना क्या थी, ऑर्डर, बस ये थी डाई ट्रांजिटिव, बाकी नहीं है। ये वट वाली है, बस एक ऑब्जेक्ट लेती है। ही प्रेड डेट, डेट आ गया, सब्जेक्ट लाओ, मैं गॉड किसको बनाऊं सब्जेक्ट, गॉड को ही बना लो, गॉड। अब आपको पता है जब हम सोल्व कर लेते हैं इनडायरेक्ट तो ये मॉडल आगे कब रहता है, direct में आगे रहता है। में जब हम किसी के लिए ब्लेसिंग करते हैं direct में, इनडायरेक्ट में वापस आ जाएगा जैसे क्वेश्चन में होता था, और मे का बन जाएगा माइट, और हर मॉडल के बाद आती है V one, bless you, you one one two three, one वहाँ वन टू थ्री, यहाँ सेकंड पर्सन किसके होने चाहिए, ऑब्जेक्ट है, है ही नहीं, अपनी तरफ से मान लो, कोई तो होगा, किसी को तो कहा होगा, ज़्यादातर मी होता है, ही सेड टू मी। अगर यहाँ आई हो तो I said to him, या सीमा रीटा जो भी हो वो ऑप्शन के अकॉर्डिंग होगा, यहाँ वही लग जाएगा, ठीक है, मी लिख लो, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, he said to teacher good morning, good morning teacher से वहां भी लिख दे। हाँ ये है विश, और विश एक डाई ट्रांजिटिव वर्ब है, डाई ट्रांजिटिव है तो सबसे पहले लिविंग वाला ऑब्जेक्ट लेते हैं, फिर नॉन लिविंग। किसको विश किया, मी को या टीचर को? टीचर को। व्हाट, पहला ऑब्जेक्ट ले लिया, he gave me what pen, he what, ये रहा व्हाट, ये दूसरा सेकंड ऑब्जेक्ट, नाउन है ना, मॉर्निंग नाउन है, ये गुड लगा हुआ एडजेक्टिव है जो नाउन के साथ लगे रहे, तो बोल दिया डाई ट्रांजिटिव वर्ब है भाई, विश एक और मिल गई डाई ट्रांजिटिव टोल्ड की तरह। अच्छा यहाँ पे गुड बाय होता ना तो विश की जगह बस बेड लग जाता, बेड, ठीक है, बेड, क्योंकि बेड होता है जब हम जाते हैं किसी को छोड़ के तब गुड मॉर्निंग करते हैं तो विश लिखते हैं, बाकी बेड, और है ये भी डाई ट्रांजिटिव। हैप्पी बर्थडे आता, he wished me happy birthday, but एक ये क्वेश्चन याद रखना, he said to me congratulation. कई बार इसमें पता क्या करते हैं बेटा, कॉन्ग्रेचुलेशन मैंने कह दिया किसी को, आप घर जाके सुनाओ, घर जाके सुनाना होता है, जो आप सुनाओगे वही narration है। क्यों लिखा आ गया ही विश्ड मी कॉन्ग्रेचुलेशन, ये कोई कॉन्ग्रेचुलेशन विश करने की चीज है, विश गुड मॉर्निंग करते हैं, हैप्पी बर्थडे करते हैं, यहाँ सिंपल इसी को वर्ब बना लो, रूल वूल नहीं रटना कि ये तो ये क्या कर लिया, ये तो इधर था, वर्ब क्यों बना ली, ये वर्ब तो इसको बनाते हैं, कुछ नहीं होता, बस सिंपल क्या घर जाके आप अपनी वर्डिंग में सुनाते हो इनडायरेक्ट वे में, वही narration है। उसने मुझे कहा कॉन्ग्रेचुलेशन, घर जाके यही तो कहोगे उसने मुझे कॉन्ग्रेचुलेट किया, और ये ट्रांजिटिव है, मी लेती है, खत्म हो गया, लाइन ही खत्म हो गई। Thank you आ गया यहाँ, he said to me thank you, he thanked me. He said to the guest you are welcome, you are welcome को क्या करोगे, ही welcome the guest, उसने गेस्ट का welcome किया। ये थोड़ा यू था तो आर करूंगा वर करूंगा, पागल हो जाओगे, ठीक है। अब क्वेश्चन करते हैं हम सीधा, ठीक है, क्या करते हैं, बेसिक मैंने आपको बता दिया जितना बताना था, ठीक है। I hope you have enjoyed the class, thank you. क्या क्या narration में सोल्व करते हैं, ठीक है। तो वीडियो को पॉज करना है और एक बार खुद सोल्व करने का ट्राई करना है, तब आपको सॉल्यूशन को वॉच करना है। We will have a thorough search before opening the room, the inspector told his subordinates. We will have a thorough, thorough का मतलब होता है कंप्लीट, ठीक है, complete. Before opening the room the inspector told his subordinate. ये इन्वर्टेड कोमा में कौन सी लाइन है, ये वाली, ठीक है बेटा, ये आपको सोल्व करनी है और ये है आपकी reporting verb. देखो टोल्ड लिखा हुआ है, ऑलरेडी टोल्ड लिख दिया, चलो अच्छी बात है लिख दिया तो फटाफट ऑप्शन कैंसिल करने होते हैं इनमें तो, और कुछ करना ही नहीं होता। आपको पता है बेटा will have है, और मैंने आपको बताया था will have किस में चेंज हो जाएगा, वुड have में, ठीक है। और कई बार विल का शेल भी बन जाता है क्योंकि फैमिली बदल जाती है। जैसे वी, आई और वी क्या लेते हैं बेटा, अगर शेल लेते हैं ना तो बाकी फैमिली ही she will लेते हैं, और अगर आई भी विल लेते हैं तो ये शेल लेते हैं। तो कई बार जैसे वी है यहाँ तो वी है, पर बदल के दे आ गया ना तो दे शेल लेगा और शेल की सेकंड फॉर्म शुड होएगी। पर ये इतना देखते नहीं है, इतना डीप जाते नहीं है, तो जो है देख लो। अब आपको पता है will have का वुड have तो होगा, ये हैव वी वन वाला हैव है, मेरे पास कुछ है, थर्ड फॉर्म वाला नहीं है किसी के थर्ड फॉर्म है, ऑब्जेक्ट आ गया, I have a car वाला। वुड have जिसमें ऑप्शन है वो है, बाकी ऑप्शन तो फटाफट कैंसिल करो, हट गया हट गया, ये दो रह गए। अब ये वुड बी हैविंग देखना, ये तो टेंस ही बदल दिया, टेंस नहीं बदलना होता, would will V one would V one में चेंज होती है, कॉन्टिन्यूस नहीं बनाना, will be having नहीं था, क्वेश्चन ही खत्म। क्यों रीड करना है हमने, वहां फटाफट लगाना है जो आपको, ठीक है ना, पेपर में ये करिए। The teacher said she had started the fight. आपको मैंने बताया था बेटा वी वन चेंज हो जाती है we to में, और पहले से ही अगर we to दे दे कोई बात पास्ट की बोल दे तो और ज्यादा पास्ट, और ज्यादा पास्ट कर दिया करो। और पास्ट का पास्ट होता है बेटा हैड भी थी, जिसे कहते हैं हम पास्ट परफेक्ट टेंस। क्या बोलते हैं हम, पास्ट परफेक्ट टेंस। तो आप फटाफट ये बताइए, the teacher said she had started the fight, said आपको पता है कंप्लेन, टीचर ने कंप्लेन, टीचर क्या किसी से कंप्लेन करेगी। ऑर्डर्ड वाले क्वेश्चन भी नहीं है, वो we one से स्टार्ट होते हैं। क्लोज द डोर मैंने बताया था अभी, इंपेरेटिव सेंटेंस कहते हैं उनको, जो direct we one से होते हैं, सामने वाले को ऑर्डर, एडवाइस और रिक्वेस्ट करना, से भी कैंसिल कर सकते हो। ये दो में से देख लो। हाँ, सैड का सैड रहेगा, मैंने कहा था ना बेटा, टोल्ड कब आएगा, जब आगे मी दिया होता है, क्योंकि टोल्ड डाई ट्रांजिटिव है, पहले मी लेती फिर सेकंड ऑब्जेक्ट वो पूरी लाइन को बनाती। सैड सिर्फ और सिर्फ ट्रांजिटिव है नॉन लिविंग के केस में, मी नहीं लेती, ट्रांजिटिव है नॉन लिविंग, ये दे दिया सैड वर्ड फर्स्ट ऑब्जेक्ट। हाँ ठीक, वीडियो देख सकते हैं आप बेसिक की narration की, ठीक है, मेरे चैनल पे जाकर भी देख सकते हैं बेटा, इसमें कोई वो नहीं है। The selection campus, the selection campus, इसमें आपको narration कंप्लीट पढ़ा रखा है, वहाँ भी देख सकते हैं। ये क्वेश्चन होने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी आपको, complete narration है वहाँ पे, ठीक है। एक सेवन आवर्स की वीडियो है और एक ब्रेक कर करके वीडियो बना रखी है, दो बार पढ़ा रखे है narration. चलिए, the teacher सेड that क्या है? टीचर सेड that, अब आपको पता है हेड का हेड रहेगा, तो ये ऑप्शन कैंसिल हो गया, ठीक है ना बेटा। हेड का हेड, ये थोड़ा हैज हो जाएगा, हैज से हेड जा सकता है, हेड से हैज थोड़ा, मेन क्लोज पास्ट में है तो पास्ट तो जाना ही है, और हेड से आगे जा नहीं सकते, हेड we three के बाद नो चेंज है, तो सीधा बी आंसर है। करिए आगे, वीडियो देखनी पड़ेगी narration की बेसिक की, आपको पहले बता रहा हूँ। हाँ जी, अगर फर्स्ट पहले से आता है आपको तो अच्छी बात है। The teacher collector asked the passenger where their tickets were. आपको पता है बेटा ये सोल्व कर दी, indirect दे दी, इसका क्या उठाना है अब आपको, आपको इसका उठाना है direct. आ जाओ अब करते हैं। Said to the passenger, said to the passenger, ये डिमांडेड तो हटाओ यार पहले, ये तीन है एक जैसे हैं, उधर आ जाओ। आपको पता है ये क्वेश्चन कैसे था, वेयर, वेयर पता है क्यों आया यहाँ, हाँ जरूर यूअर होगा यहाँ, और यूअर आपका चेंज हो गया होगा, सेकंड पर्सन है ना your, second person object, object को ना पैसेंजर, और पैसेंजर के लिए देयर आया होगा। हाँ देख लो, इनमें से कोई है, इनमें से भी नहीं हो सकता, because वर है, यहाँ भी वर है, और we to है, मतलब वर we to होती है बेटा, यहाँ पे वर we to वाला वर है, जैसे मैं कहूँ दे वर इंटेलिजेंट, तो ये वर क्या है, we to है, ठीक है बेटा, ये कोई कॉन्टिन्यूस टेंस वाला वर नहीं है, मेन वर्ब है ये, और we to change होती है हेड we three में, और हेड वर की we three बनाओगे तो बीन हो जाएगा, और ऊपर बीन नहीं है, इसका मतलब ये ऑप्शन गए। ये था answer question, where are your tickets, where बीच में लगा, और आपको पता है क्वेश्चन था तो हेल्पिंग वर्ब आगे होती है, जब हम सोल्व करते हैं indirect तो क्वेश्चन रहता ही नहीं है, तो सब्जेक्ट टिकट्स है और वर्ब वापस वहीं चली जाती है सब्जेक्ट के बाद, और आर का क्या बन गया वर, ये आंसर है बेटा। नेक्स्ट करो, ऑप्शन कैंसिल करने हैं narration में आपको, और कुछ भी नहीं है। फिर से indirect दे दी, Mrs Main said that she regretted, regret हुआ उसको, we to लगा रखी है, देख लो we to जरूर, यहाँ तो we one होगी पक्का। रिग्रेटेड हैविंग सप्लाइड, ये तो एडवांस हो गया, आपको पता है एक क्लोज में एक ही वर्ब आ सकता है, हैविंग सप्लाइड जेरंड परफेक्ट बना रखा है ये, ठीक है, क्योंकि एक क्लोज में एक ही वर्ब आती है, बाकी टू we one gerund, कोई परफेक्ट पार्टिसिपल, प्रेजेंट पार्टिसिपल, यही बनते हैं, ठीक है। She regretted having supplied us with an inferior brand of TV set and was ready to apologize for that. ठीक है, तो अब बताओ ये क्या कह रहे हैं, ऑप्शन ढूंढो फटाफट, जो भी ऑप्शन होगा वो मिल जाएगा आपको, जल्दी देखते हैं।
और जो ये बेटा एडवांस वर्ब होती है ना, इनके बारे में सीख लो एडवांस वर्ब ये टेंस narration इनके कारण कभी नहीं चेंज होती। जैसे मैंने लिखा I want to play एक एडवांस वर्ब है इन्फिनिटिव इसकी शक्ल टू प्लस वी वन है तो टू प्लस वी वन रहेगी। चाहे आप कितना ही सब्जेक्ट चेंज कर लो ही लिख लो, चाहे आप टेंस चेंज कर लो वांटेड क्योंकि ये फाइनाइट वर्ब जो होती है, इन पर चेंज होता है टेंस का। ये टू प्ले है तो टू प्ले ही रहेगा। एक जेरेंड का भी एग्जांपल ले लो। मैंने I like लिखा तब भी यहाँ क्या आएगा बेटा? स्विमिंग और अगर I liked लिखा तब भी स्विमिंग आएगा। सेम रहती है। ठीक है तो ये वही एडवांस वर्ब है, इसकी शक्ल सेम रहेगी। ये हो सकती है चेंज ये है मेन वर्ब सेंटेंस की। हाँ बताओ आंसर कॉन्टिन्यूस टेंस कभी we to में बदलता है? गया। ये ये ये, जल्दी करो। हाँ। इसमें टू we one ले रखा है, ऊपर परफेक्ट परफेक्ट का कोई ले रखा था इन्होंने जेरेंड ठीक है ना बेटा? तो उन्होंने कुछ एडवांस वर्ब अलग ले रखी थी, इन्होंने अलग ले ली। ये गला। एडवांस वर्ब अलग ले ली जेरेंड ले ली। ये उठा के देख लो, आपका आंसर मिल जाएगा। हाँ। यू यू चेंज किसमें हो गया? यू किसमें चेंज हो गया? दिया ही नहीं हुआ था। तो दिया नहीं हुआ था तो इसने हमें कहा होगा मी सेंड टू अस तो यहाँ अस आ गया। मैंने कहा था ना यू अगर ना दिया हो तो कुछ भी मान सकते हैं। इन्होंने अपनी ओर से अस मान लिया, फिर सेड एंड ठीक है I am ready to apologise ये एडवांस वर्ब है, इसलिए चेंज नहीं करेंगे। एडवांस वर्ब को कभी ना छेड़ देना। टू वी वन है तो टू वी वन जेरेंड है तो जेरेंड परफेक्ट है तो परफेक्ट मेन वर्ब चेंज होती है, ये है वो मेन वर्ब बस आगे सिंगल क्लोज एक क्लोज में एक वर्ब आ सकती है, बाकी एडवांस वर्ब आ सकती है। तो आपका आंसर यही जाएगा। मैंने एग्जैक्ट बता दिया आपको, बाकी क्यों गलत हुए हैं, ठीक है बच्चे? ये गलत क्यों हुआ? एडवांस वर्ब जेरेंड यूज कर ली। ये क्यों गलत हुआ? एडवांस वर्ब इन्फिनिटिव यूज कर ली। यही यूज करनी है जो यहाँ दी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन वाली narration आ गई बेटा, क्वेश्चन, ठीक है? इंटेरोगेटिव जल्दी से ढूंढ लो ऑप्शन में। If she could लिख रखा है तो पक्का ऑप्शन में कैन होगा, ठीक है? कैन का कुड बनता है, गया ऑप्शन। हाँ, हाउ वाला ये क्वेश्चन है ही नहीं, आपको पता है दो तरह से क्वेश्चन होते हैं, एक हेल्पिंग वाले क्वेश्चन होते हैं, उनमें जो कंजंक्शन लगती है इफ या वेदर, और एक होते हैं डब्ल्यू एच वाले क्वेश्चन, उनमें इफ या वेदर नहीं लगती, वो डब्ल्यू एच ही कंजंक्शन बन जाती है, ठीक है। तो अब यहाँ पे तो इफ है आंसर में, इसका मतलब हाउ वाला नहीं है। इन दोनों में से उठा लो, आपका क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। ये देखो इन्होंने इन्वर्टेड कोमा में इफ लिख ली, जब ये कि ये इन्वर्टेड कोमा हटते हैं तब क्लोज जुड़ते हैं, ज्वाइन किए जाते हैं क्लोज, तब इफ या वेदर आता है, तो खत्म। यही था कैन आई गेट, उसी का क्या बना है, she I first person change according to subject, ये लड़की है, शी आ गया, गुड हो गया। और आपको पता है ये direct में क्वेश्चन होता है, indirect में जब सोल्व करते हैं तो क्वेश्चन रहता ही नहीं है बच्चों, क्वेश्चन रहता ही नहीं है, तो कैन का क्या हो जाता है, गुड हो जाता है। कई बार बता चुका हूँ क्वेश्चन नहीं रहता, और क्योंकि ये तो यहाँ से स्टार्ट है इन्वर्टेड कोमा से कैन, पर ये वाला जो आंसर है वो यहाँ से स्टार्ट है, यहाँ से स्टार्ट है तो इफ कंजंक्शन है, कंजंक्शन के बाद तो सब्जेक्ट आएगा। तो याद रखना indirect में कभी क्वेश्चन नहीं रहता, direct में कोई बात क्वेश्चन है तो indirect में तो बस अपने वर्डिंग में सुनानी होती है। जैसे मैंने पूछा क्या वो आ सकता है, घर जाकर वो मेरे से पूछ रहे थे क्या वो आ सकता है, तो आपने क्वेश्चन नहीं किया, बताया है, चलो फिनिश। नेक्स्ट।
She asked where do you live, कर लो भाई आंसर, सीधा करो आंसर। शी आस्क्ड, और आस्क मैंने आपको बताया था डाई ट्रांजिटिव वर्ब है, डाई ट्रांजिटिव वर्ब है, बिना मी के आगे नहीं बढ़ेगी, नहीं है तो बिना बात के दो, कहोगे इन्होंने भी तो नहीं दिया, ठीक है नहीं दिया तो तुम दो, अपनी तरफ से दो, ये नहीं आस का आस रहने दूँगा। जब स्ट्रक्चर है वर्ब का भाई स्ट्रक्चर होता है, नरेशन कुछ नहीं होती, ठीक है कि उस सर ने तो ऐसे रूल बताए थे ये वो कुछ नहीं। सैड कैसे आगे बढ़ती है, मी नहीं लेती बट एक ऑब्जेक्ट ले सकती है डेट वाला, वट, वट ले सकती है, वट के केस में ट्रांजिटिव है। टोल्ड कैसी है, डाई ट्रांजिटिव है, पहले मी चाहिए फिर सेकंड ऑब्जेक्ट, पूरी लाइन बना दो चाहे, आस भी वैसी है। हाँ, वेयर डू यू लिव कौन सा टेंस है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। मैंने कहा था अगर ये direct क्वेश्चन होता है पर indirect क्वेश्चन रहता ही नहीं है तो इसे मनी मन सिंपल बना दो। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का जब हम सिंपल बनाते हैं तो डू डज गायब हो जाते हैं, सीधा ही बोलते हैं आई प्ले क्रिकेट, तो यू लिव बोलो और इस पे नरेशन लगेगी लिव्ड, बस देख लो किसमें ऑप्शन में है। टेंस बदल गया, टेंस बदल गया, present indefinite change into past indefinite, ये दो में से आंसर हो सकता है, पर टोल्ड कहाँ से आ गया, जब क्वेश्चन चल रहा है तो क्वेश्चन ही चलेगा ना, ये है आंसर। ठीक, ये करिए। Said that he was feeling sleepy, indirect दे रखी है, direct सोल्व करनी है। ये रहा, ये रहा, सेज, सेज होता है तो आई वॉज फीलिंग चेंज नहीं होता, बिल्कुल सही है। फिर यहाँ सैड कैसे आ गया? हाँ, वॉज फीलिंग का चेंज हो जाता है हैड बीन फीलिंग, तो वॉज का वॉज कैसे रह गया, गया। वॉज का चेंज होता है हैड बीन, क्यों नहीं आया, ये रहा, इसी से ये सोल्व होके यहाँ गई है, ठीक है। तो said that I, I change into first person है सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, सन वन टू थ्री, सन वन टू थ्री, कौन सा person, first person, change in according to subject, subject कौन है, अनंत, अनंत को नहीं लिखोगे, बार बार नाउन रिपीटिशन नहीं करते, ही लिखोगे उसकी जगह, यहीं से वो गया है। Is M R I N G change into was were I N G, ठीक है। the selection campus चैनल पे आप जाके देख सकते हैं इसको, ठीक है बच्चों। अच्छे से बेसिक पूरा नरेशन करा रखा है, तब आपको ये क्वेश्चन करने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी, सीधा क्वेश्चन होंगे ये। या इससे पहले एक बेसिक की वीडियो बताई। बिडिंग, आपको पता है जब हम गुड मॉर्निंग करते हैं तो विश यूज करते हैं, जब किसी को गुड बाय या फेयरवेल देते हैं तो वर्ब यूज होती है बिड, बेड, बिडन, बेड, तो ये वही पार्टिसिपल है करते हुए, ठीक है। जैसे ये एडवांस वर्ब होती है, सेंटेंस का असली वर्ब ये है, जैसे ये लिखा मैंने सीइंग अ लॉयन, शेर को देखते ही she jumped into a river, jumped into a river, ये अपना प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है। किसने देखा है, शी ने देखा है, ऐसे पढ़ते हैं इस लाइन को, शेर को देखते ही शी, ये शी कौन है, किसने देखा है, इस शी ने। फेयरवेल देते ही मेरे को मेरे जूनियर ने विश किया एक ब्राइट और सक्सेसफुल करियर अहेड, आगे जाके, हाँ विश्ड मी। देखो भाई जल्दी पढ़ो। हाँ।
इंक्वायरी तो नहीं हो रही। Bidding farewell to me my junior said to me, अपने आप से कहा है उन्होंने, मेरे को ही कहा है, और you change हो गया तभी तो किसमें, मी में, ठीक है। सैड चेंज हो जाएगा, इसमें क्या दिक्कत है, ये क्यों नहीं? My junior wish me, wish आ गया, विश का ये क्या है, ये विश मी को चेंज कर दिया ऊपर जाके विश्ड मी नहीं, सैड टू को चेंज करते हैं बेटा, विश मी को नहीं। अगर यहाँ विश होता तो आगे विश्ड होता ही ना, क्योंकि इन्वर्टेड कोमा के बाद चीज़ें चेंज होती हैं, इन्वर्टेड कोमा के बाद जो चीज़ें होती हैं ये चेंज होती हैं, ये यहाँ तो कोई टेंस चेंज ही नहीं होता, बस ज़्यादा से ज़्यादा टोल्ड हो जाता है, आस्क्ड हो जाता है। अगर यहाँ सेज है तो सेज रहता है, टेल्स है तो टेल्स ही रहता है, आस्क है तो आस्क ही रहता है, विश है तो यहाँ पे तो विश ही, फिर विश ही रहना था, विश थोड़ा हो जाता, चेंज तो ये होती है इन्वर्टेड कोमा। ये आंसर है बिल्कुल सही। हैड बीन लिसनिंग ले रखा है पक्का, जो ये सोल्व हुआ है ना वॉज लिसनिंग से सोल्व हुआ होगा बेटा, वॉज लिसनिंग से, ऑप्शन उठा लो, या फिर have been listening बिल्कुल सही है, या फिर आपको पता है ना पास्ट कॉन्टिन्यूस भी परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में जाता है, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में, जैसे पास्ट परफेक्ट बेटा प्रेजेंट परफेक्ट किसमें चेंज होता है, हैड we three में, ऐसी प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस भी तो किसी में चेंज होता होगा, has have, has have plus been plus I N G किसमें चेंज होता होगा, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में, ठीक है ना बेटा। चलो I have been listening, had been listening, देखें अब आई चेंज किसमें हो गया, प्रेम में, क्योंकि सन वन टू थ्री लगाओगे तो बेटा आपको पता ही है सन one two three first person किसके अकॉर्डिंग, सब्जेक्ट मेरे लिए मैं आई हूँ, प्रेम के लिए जो भी है ही है, इसने बेशक प्रेम अपने लिए आई हो, तुम्हारे लिए ही है, तो यहाँ ही आ गया, हैड बीन। बाकी टेंस देखें, ये कोई फॉर्मूला नहीं है, हैज भी लिसन पैसिव क्यों बना रहे हो, हैड लिसन से वो जा ही नहीं सकते, हैज लिसनिंग कोई फॉर्मूला ही नहीं है, कैंसिल हो रहे हैं, हैज के बाद I N G आ ही नहीं सकता है, ठीक है, थर्ड फॉर्म आती है, यही हैज के बाद थर्ड फॉर्म आती है, यही आंसर बिल्कुल सही है, देखते ही हो रहे हैं, बाकी ऑप्शन कैंसिल होते हैं सीधा ही। I will see you now पक्का वुड होगा और now then में होगा, और फर्स्ट पर्सन देखो सब चेंज होता है ना, टेंस भी बताए हुए हैं, टेंस चेंज होते हैं, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट चेंज होते हैं, कुछ एडवर्ब चेंज होते हैं, ठीक है, will change हो जाएगा वुड सी में, बाकी होना शुड में चाहिए क्योंकि आई चेंज हो रहा है ही में, ज़्यादा डीप में जाए ना, आई और वी एक इकलौते मॉडल है will shall जो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होता है, आई और वी अगर विल ले रहे हैं तो बाकी शेल लेंगे, अगर ये शेल ले रहे हैं तो बाकी विल लेंगे, आपको पता I will ले रहा है तो ही शेल लेगा, पर शुड दे नहीं रखा, इतना डीप में जाते नहीं है ये इसलिए, ठीक है, तो आंसर लगाओ सीधा ये रहा।
बाकियों में वुड कर ही नहीं रखा, ठीक है, नाउ को नहीं चेंज कर रखा। और मेन देखो reporting verb पास्ट में हो तो ये टेंस भी बदलते हैं, ये भी बदलते हैं। अगर ये सेज होता तो ना टेंस चेंज होते ना ये वर्ड चेंज होता। हाँ प्रोनाउन जरूर चेंज होता, मैं को तो वो बताना ही पड़ेगा कौन है तुम्हारे, सिर्फ प्रोनाउन चेंज होते हैं अगर टेंस प्रेजेंट में हो या पास्ट में हो reporting verb. तो आंसर हो ही गया सीधा, ये करिए। लेटस वाले भी करवाए थे बच्चे मैंने, लेटस वाले लास्ट क्लास में, लेटस देखते ही मैंने कहा था आओ पार्टी करें, तो ये है तो इंपेरेटिव सेंटेंस, पर ये ना ऑर्डर है ना रिक्वेस्ट है एडवाइस, हम सब मिल के प्लान बना रहे हैं। तो प्रपोज्ड या सजेस्टेड से सेंटेंस बनता है। और ये कैसी वर्ब है, मीन ही लेती है, सैड की तरह वट लेती है, बस एक ही ऑब्जेक्ट लेती है, वट वाला, नो ही प्रपोज वट, पूरी लाइन ऑब्जेक्ट है। आ जाओ, और आगे जाके शुड आता है क्योंकि लेटस का मतलब होता है आओ मिलकर ये करना चाहिए। डैट आ गया, डैट के बाद वी वन लगा रही है जबकि सब्जेक्ट आना चाहिए, ये गया, ये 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 टेंस बदल दिया, has wait, should has wait, कोई टेंशन नहीं है। शुड के बाद तो वी वन आती है और शुड के बाद वी वन है हो सकती है क्योंकि बेस फॉर्म आती है प्लूरल वाली, हैज नहीं आ सकती, हैज सिंगुलर फॉर्म है। शुड कभी आपने देखा होगा ही शुड स्टडीज, स्टडी होगा, ये गलत है, ये भी कोई फॉर्मूला नहीं है। शुड के बाद बीन थर्ड फॉर्म लगा रखी है, वी वन आती है, देखते ही आंसर सही है, सारे ऑप्शन कैंसिल हो गए। ये क्यों हो गया, डैट के बाद वी वन आ नहीं सकती, डैट के बाद तो सब्जेक्ट आएगा, दे या वी कुछ भी आ सकता है। लेटस दे भी मान सकते हैं इस वी को, क्योंकि ये किसने किसको कहा है उस पर डिपेंड करता है। वी में सन वन टू थ्री नहीं लगता, वी में अपना देखा करो किसने कहा है। अरविंद ने कहा होगा आओ वेट करें, क्या मैं जो सुना रहा है वो इनमें इंक्लूड नहीं होगा, तो वो कह रहा है वो ऐसे ऐसे कर रहे हैं, अगर वो इंक्लूड होता तो देख लेते हैं। नेक्स्ट सैड है, वॉज कर दो, आई ही में चेंज कर दो, ये खत्म हो गया। अगर ये लड़की है तो शी में कर दो। टेंस चेंज, ये कोई फॉर्मूला नहीं है। इज के बाद बी क्या है, ये वॉज के बाद बीइंग लगा दिया, कोई जरूरत ही नहीं थी कॉन्टिन्यूस की। प्रेजेंट डेफिनेट टेंस दिया हुआ था वी वन। अगर मैं तुमसे पूछ लूँ ना बेटा I am a teacher कौन सा टेंस है, तो आपको बोलना है प्रेजेंट डेफिनेट, ना कि कॉन्टिन्यूस। कॉन्टिन्यूस में आगे I N G होती है, या मेन वर्ब है ये, ठीक है, ये मेन वर्ब है, एम हेल्पिंग नहीं है। और सब्जेक्ट के जस्ट बाद मेन वर्ब आए तो वो तो वी वन होती है, वी वन होती है ना सब्जेक्ट के जस्ट बाद मेन वर्ब। हाँ ये भी क्वेश्चन करवाया था मैंने, exclamatory sentence, applauded her saying that she had done well. मैंने कहा था ऐसे एक्सक्लेमेटरी लगा के ब्रावो आ जाए तब करते हैं इस तरह का अपलोडेड, या तो एक्सक्लेम्ड विद अप्लोज करते हैं, देख लो वीडियो लास्ट वाली, एक्सक्लेम्ड विद अप्लोज करते हैं, या फिर बेटा अपलोडेड करते हैं। क्या करते हैं, अपलोडेड करते हैं। अपलोडेड को वर्ब बना देते हैं, फिर बीच में लिख देते हैं किसकी तारीफ की, फिर एक एडवांस वर्ब यूज कर देते हैं पार्टिसिपल कहते हुए, और ये अपने आप को वर्ब मानती है तो डैट लगा के नया क्लोज शुरू कर देते हैं, क्योंकि अगर कोई भी एडवांस वर्ब है चाहे सिंपल वर्ब है, ऑब्जेक्ट तो लेगी, पर पूरी लाइन ऑब्जेक्ट बनकर बैठ, जैसे सैड है बट प्योर नाउन प्रोनाउन लिख दे समथिंग, पर पूरी लाइन को ऑब्जेक्ट बनाएगा तो डैट लगा के लिखना पड़ेगा, क्योंकि उसके अंदर भी तो वर्ब है, कंजंक्शन लगा के लिखना पड़ेगा। हाँ She she आ गया पक्का, या यू होगा तभी तो इसके अकॉर्डिंग चेंज होता है। सन वन टू थ्री, यू किसके अकॉर्डिंग? ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। ये कोई फॉर्मूला नहीं है, हैव बी डन पैसिव बना रखा है जबकि एक्टिव है। हैव डन, हैव के बाद थर्ड फॉर्म, पैसिव मत बनाओ बेटा, सेंटेंस की डिमांड एक्टिव है। एक्टिव पैसिव क्या होता है? अगर आगे डूअर है तो फॉर्मूला भी एक्टिव का लगेगा, अगर आगे रिसीवर है तो फॉर्मूला पैसिव का लगेगा। रिसीवर का मतलब क्रिकेट है आगे, तो आएगा क्रिकेट हैज बीन प्लेड, क्योंकि क्रिकेट नहीं खेल रहा, उसको खेला गया। पर मैं अपने आप को लिख दूँ आई, तो मैं फॉर्मूला लगाऊँगा आई हैव प्लेड। तो ये पैसिव फॉर्मूला क्यों लगा रहे हो? इसी ने तो किया है, डूअर ही तो है। ये कोई फॉर्मूला नहीं, इन दोनों में कंफ्यूज। से आ गया, ऊपर अपलोडेड क्यों है? ये से है तो अगर यहाँ सैड है तभी तो पास्ट का पास्ट रहा यहाँ पे अपलोडेड। ब्रावो, वही है, ये आंसर है। देखते ही हो गया। यह कोई फॉर्मूला नहीं, बीन सब्जेक्ट के बाद थर्ड फॉर्म क्या है ये, हैव के बाद फर्स्ट फॉर्म क्या है ये। अगर यहाँ पे से है तो फिर ऊपर माधव वैसे भी सिंगुलर है तो सेज आना था, तो सेज का अपलोडेड कैसे बन गया? सैड है तभी बनता है ना। अगर सेज होता है तो बेटा टेल्स रहता है, आस्क्स रहता है, क्योंकि reporting verb चेंज नहीं होती, इन्वर्टेड कोमा वाला चीज चेंज होती है, और वो ये है। ये करो हाउ, हाँ वट वाले करवाए थे मैंने, इट इज एन, ये भी सही है यार, पर इसमें साइन ही नहीं है एक्सक्लेमेटरी का, काट दे, direct सोल्व करवा रहे हैं ज्यादा, साइन ही नहीं है एक्सक्लेमेटरी का। What an interaction, it was, it was change, देखो वी टू है, वी टू चेंज होता है हैड बीन में, हैड वी थ्री में, वो तो है नहीं, इट इज था पक्का तभी हुआ है। What an attractive sight it is, ठीक है, तो ये व्हाट क्वेश्चन वाला व्हाट नहीं है, एक्सक्लेम है, तारीफ कर रहे हैं, व्हाट अ सरप्राइज, क्या मैच था, व्हाट अ मैच, ये उसके लिए व्हाट आता है, ठीक है। तो आपको पता ही है एक्सक्लेम विद जॉय लिखते हैं, फिर डैट लगाते हैं क्योंकि इसने तो एक ही ऑब्जेक्ट लेना होता है, मी नहीं लेती है व्हाट, और आपको पता है सब्जेक्ट चाहिए, फिर डैट कंजंक्शन के बाद क्या चाहिए, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट इट मान लेते हैं अपनी तरफ से, it was an attractive head, यही आंसर सही। द सेज सैड, ये करो एक सेकंड, हाँ, the sage said the man proposes and God disposes. हाँ, प्रपोज का मतलब सजेस्ट, मैन सजेस्ट करता है पर गॉड अपने विल के अकॉर्डिंग देता है जो देता है। ये एक वो है प्रोवर्ब मान लो, प्रोवर्ब वो होती है जैसे कोई अच्छी बातें लोगों को सिखाना, ठीक है, ये कभी चेंज नहीं होती। जैसे the sun rises in the east, घर जाके कितना ही पुराना हो रोज नहीं कहोगे, सन राइजेज ही कहोगे क्योंकि ये ट्रूथ है। द सेज सैड, ये ईमानदार वो बुद्धिमान व्यक्ति के लिए वर्ड यूज होता है। द सेज सैड, आ जाओ आ जाओ देखते हैं कौन सा गलत हो, क्या पता यही मिल जाए, सारे सेम है। आगे देखते हैं, प्रपोजेज एंड गॉड डिस्पोजेस।
That man proposes and man singular था, वर्ब एस आई एस नहीं लगाया, ये इसलिए गलत। ये सेकंड फॉर्म बना दी, उसको भी सेकंड फॉर्म बना दी, गलत। हैड we three फिर पास्ट में ले गया, गलत। आपको पता है जाएगा तो we to में जाएगा, या तो ये सही था या ये का ये सही था। आपको पता है ये एक प्रोवर्ब है, वो कभी चेंज नहीं होती, चाहे कितना ही पुराना। सिंपल बातें चेंज करनी है, मैं खेल रहा था, मैं ये कर रहा था, लिख रहा था, ठीक है। ये प्रोवर्ब चेंज नहीं होते, जैसे साइंटिफिक फैक्ट नहीं चेंज होते। पानी उबलता है तो कितने ही दिन बाद आप घर जाके narration अपने वर्डिंग में सुनाओ, पानी उबलता ही बोलोगे। चलिए देखो बेटा, will be waiting है, कॉन्टिन्यूस टेंस है फ्यूचर का, तो वुड बी वेटिंग पक्का देख लेना, जिस ऑप्शन में वही ठीक हो जाएगा, बाकी सब गलत करो। टेंस चेंज कर दिया, टेंस चेंज ही नहीं करा, ये दोनों है भाई, ये दोनों, ये दोनों, आजो आजो यहाँ से यहाँ आजो। यूअर, यूअर आपका पता है कौन से पर्सन में आएगा, second person, son one two three, son यहाँ देखना है, वन टू थ्री यहाँ देखना है, सेकंड पर्सन में आता है ना यू के जितने भी ये होते हैं केस, यूअर इसके अकॉर्डिंग चेंज, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। ऑब्जेक्ट कौन है, लड़की है, ये डॉटर है, तो डॉटर को क्या बोला जाएगा, हर बोला जाएगा, बिल्कुल ठीक है। His daughter, एक सेकंड, his daughter को क्या बोला जाएगा, the father said to daughter your mother, ठीक है, हर मदर, ठीक है, हर मदर। बताओ कौन सा करोगे, ये करोगे, माई मदर नहीं, फादर ने उसकी डॉटर का your mother, उसकी मदर, ठीक है। Your change किसके अकॉर्डिंग होगा, इसे मैं इसके अकॉर्डिंग ना चेंज करना, हिज आ जाएगा जी, हिज तो फ्री में लगा हुआ एडजेक्टिव है, आपका मेन ऑब्जेक्ट कौन है, ये his car, अगर मैं सेंटेंस स्टार्ट करता हूँ his car is expensive, तो आपका सब्जेक्ट कार है, ये नहीं है, ठीक है, ये तो पोजेसिव एडजेक्टिव है जो लगे रहते हैं साथ में, ठीक है, डिटर्मिनर बोलो जो भी। तो यहाँ पे ये छोड़ो, डॉटर है, डॉटर लड़की है, लड़की के लिए क्या लिखा जाता है, हर लिखा जाता है, हर मदर, हर मदर आएगा। <coughs> ये करिए, हाँ, डोंट कंडक्ट कौन सी टाइप है ये, close the door, imperative sentence, पहचान क्या है, we one से स्टार्ट होते हैं, क्लोज the door. Negative करना हो तो do not close the door. कैसे सेंटेंस स्टार्ट करवाए थे, एक ही क्लोज में खत्म करना हो किसी चीज को तो एडवांस वर्ब का यूज कर लो। ही ऑर्डर्ड मी, मी जरूर लगाना, पहले बता रहा हूँ, नहीं लगाया सारा मीनिंग बदल जाएगा, ट्रांजिटिव वर्ब है। मी किसको का बंद करने को, ये एडवांस वर्ब बन गई, क्योंकि एक क्लोज में एक ही वर्ब आ सकती है, अब एक और वर्ब आएगी तो एडवांस वर्ब बन गई, आगे जाने की सेंस आती है इसलिए टू लगाते हैं। पर अगर मना करना हो कि नहीं बंद करना तो आप चुपचाप इस मेन वर्ब है तो बेशक से नाउन की जगह पे बैठी है, एडवांस वर्ब का काम क्या है, नाउन की जगह पे बैठ जाना, एडजेक्टिव का काम कर लेना, पर होती वर्ब ही है। और वर्ब को नेगेटिव कैसे करते हैं, उसके आगे नोट लगा दे, बीच में ना लगा देना, टू प्लस we one एक पूरी वर्ब है, ये प्रीपोजिशन वाला टू नहीं है, ये पूरी कंप्लीट एक वर्ब है, इसके आगे नोट लगता है, मेन वर्ब से आगे नोट लगता है। तो ये मेन वर्ब ही, क्योंकि अब जब भी तो ये वर्ब ऑब्जेक्ट ले लिया क्लोज वर्ड।
तीन ऑब्जेक्ट नहीं है, ये वर्ब, ये इसका फर्स्ट ऑब्जेक्ट, ये इसका सेकंड ऑब्जेक्ट, और ये क्लोज अपने आप को वर्ब मानती है, ये इसका ऑब्जेक्ट। ठीक है, जैसे मैं आपको अगर नेगेटिव करते हैं कोई चीज, ही will not play, कहाँ लगाया नोट? प्ले से पहले मेन वर्ब को नेगेटिव करना, या किस चीज को नेगेटिव करना, बंद करने को, कि नहीं बंद करना, नोट इसके आगे लगा दो, बस वही है। कंडक्ट, आ जाओ, सेम सेम सेम। अब यहाँ पर हम फंस गए, आगे जाते हैं। Not to conduct, not to conduct, not, ये ले नोट टू कंडक्टेड, ये कोई फॉर्मूला नहीं है, to plus V one advance verb होती है, ये नहीं होती, ये गया। इन तीनों में फिर फंस गए हम भाई। Tomorrow, tomorrow change into next day, अभी करवाया था मैंने, अब जब बेसिक करवाया था, to conduct the next day, next day, सिर्फ इसी में है। लो ये आंसर मिल गया, सीधा आंसर मिलते हैं बेटा, डी आंसर। कोई ना कोई गलती जरूर मिल जाती है, प्रीवियस डे लिख रखा है ही नहीं। Tomorrow change into the next day, today change into the that day, change into that day. क्या करिए, I am meeting लिख रखा है बेटा, वॉज मीटिंग ऑप्शन में ढूंढ ले और आई चेंज कर ले, किसके अकॉर्डिंग, सब्जेक्ट है, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, सब्जेक्ट इसे ना मानियो, ये एडजेक्टिव ऐसे लगा रहने, मदर, मदर लड़की है, लड़की के लिए क्या आएगा, शी आएगा, बस खत्म। आगे देखते हैं, शी के साथ वर कैसे आ गया, वो तो इमेजिनेशन में आता है बेटा, हर एक के साथ I were, she were, imagination थोड़ा ही है। सेज का सैड कैसे, देखो सैड था, सैड था जब तो सेज कैसे आ गया, जब हमने सोल्व की नरेशन। इन तीनों में से उठा लो, ये भी कैंसिल हो चुका है, वर टेंस बदल दिया, आंसर ये रहा, इज चेंज हो जाता है वॉज में, is M R I N G was were I, ये करिए। हाँ भाई ये सोल्व करनी है, ये शेल का शुड फॉर्म नहीं है, कहीं सोचो शेल का शुड, एक तो शेल की सेकंड फॉर्म शुड होती है, विल की सेकंड फॉर्म वुड, एक अलग से ही मॉडल होता है बेटा शुड चाहिए, इसका कुछ नहीं चेंज करता, ये should V one, should V one में ही रहता है, ये वही शुड है। चलो हाँ सेज आपका देखो reporting verb सेज है तो सैड तो आ नहीं सकता, बीच में डेट खा गए क्योंकि इस क्लोज को इस क्लोज से ज्वाइन करना है या इस सेज को अपना फर्स्ट ऑब्जेक्ट देना है, सेज what, तो डेट लगा के देना पड़ेगा, ये गया। इन दोनों में से उठा लो। यहाँ टेंस बदल दिया बेटा, क्या बदल दिया है देखो, टेंस बदल दिया, हैव गोट, मॉडल का परफेक्ट फॉर्म यूज कर दी, जबकि मॉडल के बाद वी वन आनी चाहिए। ये आंसर है, ठीक है, क्या आंसर है आपका डी। नेक्स्ट देखो, I don't remember your name, I don't remember है, I didn't remember, hello option में I didn't remember, can not बदल दिया, आई चेंज किसके अकॉर्डिंग होएगा, इसके according, first person, sorry first person है ना ये, फर्स्ट पर्सन किसके अकॉर्डिंग, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट स्टूडेंट है, लड़का है लड़की नहीं पता, इसलिए ही शी दोनों लिख रहे हैं, कोई बात नहीं। आई का आई तो रहेगा नहीं, इन दोनों में से उठा लो, डू नॉट का डू नॉट रह गया, did not, answer.
प्लीज पे अटेंशन, कौन सी वाली टाइप है ये? इंपेरेटिव टाइप, अलग अलग टाइप है। पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से स्टार्ट होते हैं सेंटेंस, सामने वाले को ऑर्डर देना। अच्छा, कहीं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को देख के ये ना सोचा करो कि ये प्रेजेंट डेफिनेट टेंस है, टेंस से बाहर निकलो। There are twelve tenses in English grammar, उससे सबसे सर हर लाइन की हिंदी की इंग्लिश नहीं बन सकती। गेट बंद कर दो, कोई टेंस काम नहीं आएगा, ता है, ती है, रहा है, रही है, कुछ नहीं आना काम। तो ऐसे सेंटेंस में क्या करा जाता है, वी वन लगा के सेंटेंस बना दिया जाता है और सामने वाले को दिया जाता है ऑर्डर, इसलिए सब्जेक्ट भी नहीं लिखते, इनमें अंडरस्टूड होता है हमेशा यू बदल बदल। इसका मतलब ये थोड़ा बंद करता हूँ, बंद कर दो, ये प्रेजेंट डेफिनेट टेंस नहीं है, बस वी वन दिख रही है, क्योंकि वर्ब तो वही है, घुमा फिरा के one two three four forms वही यूज होती रहती है। तो ऐसे सेंटेंस बनाने के लिए बस वी वन लगा दी जाती है और ऑब्जेक्ट लिख देते हैं या एडवर्ब लिख देते हैं, क्योंकि जो वर्ब के बाद आते हैं सब्जेक्ट अंडरस्टूड है। हाँ, ये वही है, अटेंशन पे करो, रिक्वेस्ट वाला उठा लो क्योंकि प्लीज आ गया तो रिक्वेस्ट जरूर आएगा। reporting verb पास्ट में रिक्वेस्ट नहीं हो सकता, कमांडेड नहीं है ये। इन दोनों में से एक आंसर आपको पता है, मैंने एक ही क्लोज में खत्म करने को कहा है ये सेंटेंस, डेट लगाने की जरूरत ही नहीं होती क्योंकि आगे सब्जेक्ट तो है नहीं, तो एक ही क्लोज में खत्म करते हैं तो एक मेन वर्ब आ गई, बाकी सब एडवांस वर्ब आती है, ये एडवांस वर्ब बनकर बैठ गई to the detail. To V one लगा के खत्म कर देते हैं ऐसे सेंटेंसेस को, डेट लगा के सब्जेक्ट ला, ये क्या एडवांस वर्ब सेंटेंस स्टार्ट कर रहा है डेट के बाद, और अगर कर भी रहा, हाँ सब्जेक्ट हो सकती है एडवांस वर्ब, ऑब्जेक्ट भी हो तो फिर आगे वर्ब तो दो इसको। ये गलत है, वैसे बिल्कुल ही गलत ग्रामर है। वुड नॉट बी कमिंग पहले ही लिखा हुआ है तो वुड नॉट बी कमिंग को कुछ नहीं छेड़ पाओगे आप। विल का वुड हो सकता है, वुड तो वुड ही रहेगा, देख लेते। अच्छा अच्छा एक सेकंड एक सेकंड, ठीक है, indirect है क्या, direct में बदलना है तो ये तो फिर पक्का विल नॉट बी कमिंग से बदला होगा। विल नॉट ये भी coming, shall not be coming, इतना ये डीप डीप में जाते नहीं तो पक्का विल नॉट बी कमिंग से वुड नॉट बी कमिंग बना होगा, ऑप्शन से उठा लो। ये गया, ये गया, इन दोनों में से एक आंसर है। यू चेंज इसके अकॉर्डिंग है ही नहीं, नहीं है ना। यहाँ क्या होगा तुम्हारे हिसाब से, यहाँ ऑब्जेक्ट के सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होता है, है ही नहीं, तो क्या यहाँ शी होगा, शी सेड टू हर, ज्यादातर यहाँ होता है शी सेड टू मी, तो यहाँ तो आई आना था, फिर आई तो है नहीं, ऊपर शी है। ये देख लेते, I first person change into today that day, यही जाएगा, यही है, बिल्कुल सब मैच कर रहे हैं। यू तो इसके अकॉर्डिंग होता है, और यहाँ पे क्या कहते हैं शी लिख रखा है, यहाँ पक्का शी तो हो नहीं सकता, she said to her, he said to him थोड़ा हो सकता है, he said to him, I said to him हो सकता है, ही सेड टू मी, ये आंसर जाएगा। लॉयर ने कहा your case is very complicated, आपका केस बड़ा कॉम्प्लिकेटेड।
हाँ बताओ भाई, कॉम्प्लिकेटेड है तो क्या करें? My case was is very complicated बनेगा was very complicated. V one है ये, कॉन्टिन्यूस टेंस नहीं है, वी टू होती है इसकी वॉज। ये तो टेंस अलग आ गए, इज का इज रहने दे, इन दोनों में से एक उठा लो। हाँ, यूअर केस को चेंज ही नहीं कर। लॉयर सैड यूअर केस, एक second, lawyer said to me, हाँ पक्का मी होगा। देखो सैड का सैड रहेगा और यूअर किसके अकॉर्डिंग चेंज, तो ऑब्जेक्ट है ही नहीं, तो कोई किसी को तो कहा होगा लॉयर ने, मी, मी को कहा होगा, और मी, मी ना लिख देना यहाँ पे, मी का भी ऐसा केस बनाओ ना, माई पॉजेसिव केस, सब्जेक्टिव केस चाहिए तो सब्जेक्टिव केस बनाते, आई ऑब्जेक्टिव केस चाहिए तो ऑब्जेक्टिव बनाते, और यहाँ पॉजेसिव केस चाहिए तो वार्न की वाली कोई बात नहीं है, सैड का सैड रहेगा, ठीक है, ऐसे करके। बाकी टेंस ही गलत आ रहे हैं, ये और सेम था लगभग, माई के यूअर का यूअर पड़ा रहने दिया। Next, my coach said you should take a healthy diet, should ये शेल शुड वाला नहीं है, अलग से एक मॉडल होता है एडवाइस वाला, वो शुड का शुड रहेगा, ठीक है, देख लेते हैं। You change into object, object है नहीं तो मेरे कोच ने मुझको ही कहा होगा, ज़्यादातर बेटर मी होता है, यहाँ वैसे हो कुछ भी सकता है, सीमा रीटा तो सीमा आ जाता है, पर देख लेंगे यू का यू तो रहेगा नहीं, आई शेल का शुड, ठीक है, शुड का शेल बना दिया, गलत, शुड का शुड रहेगा। देखो शेल की सेकंड फॉर्म शुड होती और एक शुड का शुड आ जाए तो शुड का शुड ही रहेगा, हैड वी थ्री जो आगे चेंज ही नहीं हो सकता, नो चेंज आगे तो, हाँ तो शुड पहले से दे दिया तो शुड ही रहेगा, टेंस बदल दिया। लास्ट क्वेश्चन बिल्कुल इजी, सोल्व करके रख रखा है। देखो भाई सैड टोल्ड नहीं है तो सैड का सैड रहेगा, चार ऑप्शन में। His father, my father, my first person change into subject, subject को ना शुभम, शुभम को उठा के लाएंगे तो नाउन की रिपीटिशन नहीं रोकनी। केस कौन सा चाहिए, सब्जेक्टिव केस चाहिए, पॉजेसिव, पॉजेसिव चाहिए, तो शुभम के लिए पोजेशन हिज है क्योंकि लड़कों के लिए हिज लिखते हैं। देख लो तीनों में ही माई फादर है, फिर फंस गए, टेंस से हो जाएगा, वॉज प्लेइंग इज प्लेइंग से आया होगा, इज प्लेइंग से वॉज प्लेइंग, खत्म। बाकी सब में टेंस गलत, वॉज प्लेइंग से वॉज प्लेइंग नहीं, हैड बीन प्लेइंग हो जाता है, इज प्लेइंग से वॉज प्लेइंग हुआ होगा, ये गलत। ये थे बेटा ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन हमारे, ठीक है। I hope you have enjoyed the class, thank you for joining. इससे लास्ट वार पहले क्लास थी बेसिक की, वो देख लेते हैं, narration की सब समझ आ। थैंक यू सभी।